वारंगर की लेडी लीडर जिनकी दहशत से दुश्मनों की रुहु तक काप जाती है MP हो या MLA कलेक्टर हो या बड़े से बड़ा मंत्री सभी उनके कद्मों में अपना सर जुकाते हैं उनका नाम है शैल जा रेड़ी अगर उन्हें पता चल जाए कि कोई मर्द किसी औरत पर जुल्म कर रहा है तो उनका खूं खौल उटता है और वो उसे इसकी भयानक सजा देती है अबला औरतों की लाज बचाने वाली दुश्मनों को धूल चटाने वाली एक ऐसी निडर शेरनी जो अपने गुरूर से अच्छे अच्छों तक को जुका देती है मुझे घर से निकाल दिया है अम्मा अब इम बच्ची को लिकर कहा जाऊंगी पुलिस हो या घुंडा वो किसी से नहीं डरती उन्होंने एक बार जो फैसला कर दिया पूरे गाव के लिए पत्थर की लगीर बन जाती है यहां तक कि पुलिस वाले भी उनके फैसलों को अदालत के हुक्म की तरहें मानते हैं मौत से बचना आसान है पर शेलजा रेड़ी के पंजे से बचना ना मुम्किन है शेलजा रेड़ी की शोहरत का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि 17 MP, 84 MLA सभी उनके इशारे पर नाचते हैं यहां तक की राज्य का मंत्री चुनने से लेकर पंजायत के बड़े बड़े फैसले तक शेलजा रेड़ी खुद करती हैं उनकी नजरें जब भी उठती, दुश्मनों पर कहर बरबाती तुर्गा की तरह दुष्टों की चाती पर सवार होकर उनकी जिन्दगी चीन लेती वो गुनहगारों के लिए जितनी खुखार हैं, गरीब और मुहदाज लोगों के लिए उतनी ही तयावान भी हैं वो गाव वालों के लिए मसीहा हैं, उनके सुख दुख में मददगार इसलिए लोग उन्हें प्यार से कहते हैं शैल जा अम्मा बेस्ट बिजनसमेन अवार्ड अस्ट्रेलिया में मिला था ये बिजनस चैंपियन अवार्ड ऐसे बहुत से है क्यों? आखें फटी की बटी रहे गई? अंकल दी नमत्ते सर आप जैसे बिजनसमेन के साथ काम करना हमारी खुश किस्मती है जहां भी आपके कदम पड़े वहां आवार्ड और रिवार्ड की बारिश होती है बड़ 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 आपके आगे हमारी क्या ओकात इज्जत और शोरत की चाहत ने आपको वहां पहुँचा दिया जहां पहुँचने के लोग सपने देखते हैं सर आप असाधारण है ये जिर्फ चाहत ही नहीं बलकि ये मेरा जुनून है क्या बात है, आप जैसे महान विक्ति से हमारा रिष्टा जुड़ पाना हमारी खुशकिस्मती है, हमारी तक्दीर है, चली, प्लीज काप सर, वक्त हो गया है, छोटे माली कभी तक नहीं आए अम फिगर मत तरो, हम शुरू करते हैं, वो अमेबाद में जॉइन कर लेगा and he's my son, he will be on time sorry boss, थोड़ा लेट हो गया, कीज कोई बात नहीं, लाओ दो boss, जब मैं आपको कीज देही रहा हूँ, तो सच का भांडा भी फोड़ देता हूँ मैं अपने पिताजी घटोतकच के साथ घास छिलने गया था लीजे, कीज boss, मुझे लगा था कि आप मेरी तश्रीफ पर इतने डंडे बरसाओगे कि मेरी नरम तश्रीफ सूज कर तंबूरा बन जाएगी, पर आप तो देवता निकले जब तुमने कीज मांगी थी, मैं तभी समझ गया था कि आज तुम जरूर कोई कांड करने वाले हो, अब कीज मिलेंगी, प्लीज boss, वाँ, मेरे पैदा होने से लेकर आज तक, मेरा सगा बाप भी मुझे नहीं पहचान पाया, पर आपने एक जटके में मुझे पहचान लिया, वाँ, कीज अब तुम्हारी बकवास की वज़े से और लेट हुआ न, तो तुम्हारी तश्रीफ का तंबूरा बने ना बने, मुझे डाट की डांट खानी पड़ेगी, कीज कैसे कैसे चीप लोग रिष्टा लेकर आ जाते, उन्हें अंदाजा भी है, इस रुद्बे इश्वरत को पाने के लिए मैंने कितना साक्रिफाइस किया है, और तुम्हें क्या सब्रूत थी मेरी उन, ट्रोफिस के बारे में बात करने गी, माफ किजिएगा सर, मुझे लगा उनकी वैसे आपकी इसद बढ़ेगी, आपकी इसद बढ़ेगी, अब ये इसद बढ़ाएंगे, नॉनसेंस, क्या मुसीबत है, अब क्या हुआ, तो कैसे लगी बहू, बहू अच्छी है, अच्छी है ना, तांती, मैं ताता हूँ कि तुम अपने नलम नलम हातो तेव, मिले घलपल गलम गलम पकॉले बनाओ, मैंने देती घी भी मंगा लिया है, तुम पकाना में खाऊंगा, फिल आपी दाके दम के कमाऊंगा, अब ये मिडल क्लास वाले डायलोग्स बोलकर किसको इंप्रेस कर रहा है, ये मेरी बेटी, इसको इंप्रेस करना इतना आसान नही है, पहले तुम्हें मेरा दिल जीतना होगा, अजी आप बिलकुल बेफिक्र रहिए, बस एक बार शादी हो जाने दीजिए, ये सब का दिल जीत लेगा, क्यों बिटा, ये ही दाता हूँ, अब रस्म शुरू कीजिए, मेरे बेटे को अपना दावाद सुकार कीजिए, और बेटी का कन्यादान करके हमें धन्य कीजिए, आपको लड़की पसंद है, लेकिन हमसे नहीं पुछेंगे लड़का, हमें पसंद है कि नहीं, बीजी, ये आप क्या कह रहे है, तुम चुप रहो, मैंने कहा था, मैं लड़के से मिलना चाहता हूँ, और आप बाजे-गाजे अगर उन्हें पता चला कि मेरा होने वाला दामाद एक दो टके की कमपनी का ओनर है, तो मेरी क्या इस्दत रह जाएगी, बुरा मत मानिएगा, पर दो कौडी के लोगों के साथ रिष्टा रखना मुझे पसंद नहीं, आपके साथ रिष्टा जोड़कर मैं अपने स्टेट के बिना कोई भी काम नहीं करते, आप क्यों बात का बतंगड बना रहे हैं? ये रीती रिवाज और परमपरा की बात प्लीज आप मुझे मत सिखाईए, और प्लीज सबसे पहले आप मुझे संधी जी कहना बंद कीजिए, अभी तक मैं आपका संधी बना नहीं हो, समझे? आ मैं मानता हूँ कि हम आप की तरह रैस नहीं है, मानता हूँ कि मेरी बेटी की कंपनी बहुत छोटी है, पर हम आप की तरह अपनों की खुशियों का गला नहीं घुटते, बलकि उनकी खुशियों को पूरा करने के लिए अपना सब कुछ लटा कर उनकी जोली खुशियों से खादिर, हम सरे आम अपनी हैसियत और इस्दत का जनाजा निकालते हैं। तॉली अंकल, पापा तक गल्ती होगी। अरे, बास सिर्फ खलती की नहीं। अगर इनसे खलती हुई होती तो मैं कुछ नहीं बोलता। इन्होंने हमारे जूते में पैरे डालने की, कोशिश करके हमारी बरावरी करने की खलती की जो माफी के काबिलने। अरे, आपके हैसियती क्या है जो हमें माफ करें। एह, मेरे इघर में खुषके, मुपस बतमीजी करें। रुकना भी खौन चाहता है। बेटी जब तक तेरे बाप में इतना गुरूर है, याद रख तरी शादी कभी नहीं हो सकती यह ट्राइइ टू कर्सपाइड अट तरी हिंबक्ये से वह निगाने आसे ज़िए आपक्षाइड ज़िए आपक्षाइड आगे क्या मुसीबद है मा, क्या ज़रूरत है हर बात के बीच में इगो लाने की आप हमारे लिए कोई और पापा नहीं ला सकती थी क्या उनकी वज़ा से ही तो मुझे इतने प्यारे बच्चे मिले हैं क्या बात है, आपके हिसाब से हमेशा हमी गलत होते हैं उन्हें ना कुछ बोलना है ना कुछ कहना है पर ऐसा ही चलता रहा, तो शांती की शादी कब होगी मा जरूर होगी बेटा, मेरी मा हमेशा मुझसे कहा करती थी भगवान सब की जोडियां बनाते हैं, इसकी भी होगी बस करिये, भाई, इन्हें समझा के फायदा नहीं ये हमारी मा बाद में है, पहले पापा की वाइफ है इन्हें तो पापा को समझाना चाहिए ना, पर ये तो उनका ही साथ देती है तुम भी दोनों क्यों नहीं समझाते एक बार कोशिश करोगे तब पता चलेगा सब कुछ जानते हुए भी बेकार की बाती करते है उपरवाला सोचता होगा घर नहीं, चिडिया घर बना है सर, सौ कमिनों के मरने के बाद, तमारो डैड ने जनम लिया होगा बुरा तो नहीं लागियो चारी, सर, ये कौन है? इस वकट हम लोग धर्ती पे ही है ना? धर्ती पे ही है, लेकिन ये तो देव लोग से आई कोई अपसरा लगती है बापो, लगता है शॉर्ट सर्किट था ही गयो उसने आपके दिल का फ्यूज उड़ा दिया लगता तो है अब तक खड़ी है मतलब वो भी चाहती है कि आप उसे ताड़ते रहो लागे रहो सर, औरी बॉड़ी स्कैन करो नाखून, चमणी, बाल सब स्कैन करो लेकिन इसके खूबसूरत गुलाबी गालों पर गुस्सा क्यों है ऐसा क्या जाकर पता करो एक्सक्यूज मी खड़े-खड़े बदन सुखा रही है तुम्हाब आ रहे हो, एक घंटे से मुझे घूर रहे थे तब होशनी आया अपना एरिया में अपने सी हूल पट्टी, आप यहाँ पर कुल ढून रही है क्या यह अड्रेस, मैं अभी अभी शिफ्ट हुई हूँ एक घंटे से धूप में खड़ी हो, वहाँ आकर हमसे पूछ सकती थी न मैं तुमसे आगर अड्रेस पूछू, मैं यहीं रहूँगी, तुम मुझे अड्रेस बताओगे किसी घुसकोर मंत्री की बिगड़ेल बेटी लगती है हाँ, चलो अड्रेस बताओ लाओ तुम्हारा फोन तो बताता हूँ यह गूगल बाबा का इशारा तो उस घर की तरफ है यह तो तुम्हारा घर है ना हाँ, लेकिन आपके दिमाग की तरह उसका भी टॉप फ्लोर खाली है शायद आप वही रहने आई होंगी वो गॉट, कहां मर का यह लोग प्रेंड्स आने वाले, आप अंदर चलकर अपना नया घर देख लीजिए ना जैसे यह आपके फ्रेंड्स आएंगे, हम उन सबको उपर पहुंचा देंगे चालो ने मेडम, ग्रिह प्रवेश कर लीजिए क्या पता अंदर जाने के बाद, आपको कभी भी बाहर आने का मन ही ना करें आहाहा, अमीर खाने को रोशन कीजिए कोयल ने भी एंट्री पास कर दी, आजो हो मेडम फूल भी आपके पहर चुमकर, आपका स्वागत कर रहे हैं मेडम आवो मेडम, आईये, आवो, आईये, आवो, ये लिजे एक मिनट, लेफ्ट लेक फरस्ट, लेफ्ट लेक केम पापो, खड़े-खड़े बाभी मिल गई सर, सारुच है, अन्यो, बंगला उस तरफ है, वहां का जा रही है, गांडी दोस्त हमेशा घलत टाइम पही आजाते है, सारी, गूगल माप्स ने तो यही बंगला दिखाया था, शायद मुझसे कोई गलत फेमी हो गई है, अमारी चुग नती मैडम, ये सो ग्राम की काली कोयल, है चुप, पनोथी चिकन की हड़ी ने, सारा प्लान बरबाद कर दिया, आप त अरे, सुन चिकन की एड़ी, क्या? इस अंटीक पीस की बाग्राउंड स्टोरी बताएंगे? पूरी तिलंगाना में उसकी जैसी गुरूर वाली लड़की और कोई नहीं है, ये शेलजार एड़ी की कलौती बेटी है, नहीं, मुझे नहीं खाना। जिद और गुरूर में उनसे सौ कदम आगे है, एक सेर है तो दूसरी सवा सेर। लगभग पात साल पहली दोनों की बीच का रिष्टा मा बेटी से बढ़ कर था, जैसे कि दोनों सहेलिया हो, इन्हें देखकर लोग कहा करते थे कि ये दोनों जरूर पिछले जनम की बहने है फिर एक दिन एक घटना घटी, इनके गाउं में तब सिर्फ एक ही प्राइवेट हॉस्पिटल था, गाउं की हर औरत की दिलेवरी की जिम्मेदारी एक ही डॉक्टर पर थी, तब ही शैलेजा रेड़ी को कुछ पता चला आज तक तुमने यहां पच्पन डिलिवरी करवाई है, सारी की सारी सेजेरियन थी, एक भी नॉर्मन नहीं, आखिर तुभारे सीने में दिल है या पत्थर, डॉक्टर नहीं, डॉक्टर के नाम पर जलात हो तुम, गरीब गाउंवालों को धोका देकर लूटते हुए शर् कर नहीं है, आप जहां खड़ी है, वो मेरा हॉस्पिटल है, क्या कहा, तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुम मुझे धमकी दे रही हो, देखिए यह हॉस्पिटल है, कोई धरम चाला नहीं, जहां फ्री में डिलिवरीज करवा के सारे खर्ची अपनी जेब से भरती रहूं, तु तुमने कहा है, मैं करके दिखाऊंगी, अब यह तो आपको आने वाला वक्त ही बताएगा, और अगर हॉस्पिटल नहीं खोल पाई ना, तो जिंदगी में किसी को लेक्चर मत देना, देखती जाओ, शैलेजा रेड़ी के गुरूर को उस दिन बहुत बढ़ा धक्का लगा और उन्होंने अनु को डॉक्टर बनाने का फैसला कर लिया, वाट इस दिस ममी, आपको लोगों की मदद करनी है तो कोई और तरीका ढूनिए, मुझे इन सब चीजों के लिए फोस मत कीजिए, ऐसा नहीं है अनु, उस डॉक्टर ने मेरी बहुत बेज़दी की, तुम्हें अनु, बेटा, शान्त हो जाओ, अनु, बत तब इजी, बत करो, तुम्हें मेरी बात माननी होगी, मैं नहीं मानने वाली, अनु ने सब के सामने, अपनी मा के अर्मानों के टुकड़े टुकड़े कर दिये, शैलजा रेटी को इस बात से इतनी ठेस पहुंची कि, पांच सा नजर अंदास कर दिया, हर हाल में हम सबको एक रहना है, उसके बात मैं देख लूँगी, वो, शैलजा जी, कब तक इस से बात नहीं करोगी, आखिर यह हमारी बेटी है, अगर शैलजा रेटी अपनी ही बेटी पर हुकम नहीं चला सकती, तो किस हैसे से दूसरों पर हुकम इसने मेरा अपमान किया है, अगर ही मेरी बीटी होती, तो मेरा कहा मानती, पर इसने मेरी अर्मानों का गला घोट का ठीस पहुचाई है, एक बार भी अपनी मा के बारे में नहीं सुचा, पहले मुझे उस डॉक्टर ने जलील किया, फिर इसने जलील कर दिया, इसने एक बा जब भी बात करूँगी जब ये डॉक्टर बनेंगी मुझे भी बहुत पर अलगा कि मेरी अपनी ही मा मुझे नहीं समझ पाई तो मैंने सोच लिया कि जब वो खुद मुझ से बात करने आएंगी मैं तब ही उनसे बात करूँगी ये क्या फाल्तुगिरी है? फाल्तुगिरी नहीं, बिमारी है दिखने में तो अच्छे खानदान की लगती है और आपकी किसमत किसे जण्ड हुई? कॉलिश में साथ है, वहीं फ्रेंशिप हुई फ्रेंशिप का नाम दे के बदना मत करो, क्यों असल मैं यह अत्याचार है, जबर्दसी की जोड़ी है बात में दम है खाना खुद खाती है, या वो भी खिलाना पड़ता है उसके लिए भी असिस्टन रखा है, वो देखो, कुमारी वो सांस लेना, खाना पीना सब भूल सकती है, पर अनु की देखभाल कभी नहीं ऐसा लगता है, वो अनु के लिए ही पैदा हुई है, अनु को जुखने की नाम से ही नफ्रत है, कुछ गिर जाये तो कुमारी उठाती है, अक्रू है, बाई ओके बाई भाईया, चोगरी का में अटोंबम ज्यादा लागे छे, पर एक बात बोलो, ये वही है, जो आपके डैड को सुधार सकती है, आप बस बाभी को घर ले आईए, बागी वो सम्भाल लेगी बेन, आ करो ने टावल दो, आ लेओ तुम जरू भाईया, जरू भाईया, बाईया, यहाँ पर एक लड़की है, उसे भी इन्वाइट करना प्लीज, पर वो है कौन भाईया, अपने डार की जिरोक्स कॉपी है, चल मेरे साथ मुझे दिखाता हूँ, आज आज आज, देखना, पक्का कोई सप्राइज है, आज तेरे भाई को मैने कभी इतना एक्साइटेड नहीं दिखा, हाँ अनु, हमारी कॉलनी अच्छे लगी न, हाँ, तुम यहाँ पर क्यों आया हो, यह सोजान्या है, मेरी बहन की दोस्त, यह मेरे लिए बहन जैसी है, इसकी शादी होने वाली है, इसलिए इन्विटेशन दे अगर तुम आज आप आओगी, मतलब ब्लेसिंग्स देने के लिए, तो इसे अच्छा लगेगा, हे, तुम ऐसे हस क्यों रही हो, शायद तुम इसे नहीं जानती, पर यह कॉलनी के सभी लोगों को इन्वाइट कर रही है, इसलिए तुम भी आओगी, तो इसे बहुत अच् मेरी कॉलेज की पढ़ाई से लेकर, मेरी जिंदगी की सारी जिम्मेदारियां इन्हों नहीं उठाई है, मेरी मा नहीं थी, पर इनके रहते, मुझे मेरी मा की कमी कभी महसूस नहीं हुई, मैं तो मंदर में शादी करने जा रही थी, लेकिन अनो ने, मुझे आकर रोक लिया मेरी शादी का सारा इंतजाम, कपड़े गहने से लेकर, होटेल बुकिंग्स तक सब इन्हों नहीं सम्हाला मारी बेन बहुत अच्छी से, ये हमेशा अपने दोस्तों का ध्यान राखे है और उन्हें कभी तुखी नहीं देख सकती, अनोहार्ट बहुत अच्छो है इसे तो मैं बिगड़ी और नक्चड़ी समझ रहा था, लेकिन ये कुछ और ही निखली बॉस एक वाद क्लियर कर दू तमने, वो लड़की लड़की नहीं बल्कि चलती फिरती आना कॉंड़ा है हमें जिन्दा निगल जाएगी, और ऐसी कुलाड़ी पर, आप अपना सर पीटने जा रहे हो कहना के चाते हो, मतलब आप सू करो चू सर, नेम्बू का अचार ना, खाने का टेस्ट बढ़ाने के लिए होता है मुँ पे लगा के मुँ जलाने के लिए नहीं होता है एक तो पहले सी आपके घर पे डैड के रूप में सुतली बॉम पढ़ा हुआ है और तो और आप मिसाइल लाने के भी बात कर रहे हो चारी, गुलाब में कांटे होते है अनार पर एक सक्त परत होती है और चॉकलेट पर रापर होता है तो क्या इनका मजा ना ले? बिल्गुल नहीं इन्हें आराम से खोल कर खाते है वैसे ही पापा और अन्नू पर गुरूर का एक कवर चड़ा है लेकिन उनसे प्यार तो कर सकते हैं ना समझी गए हो सर या, इस अनार के चकर में आप अनारी बन गए हो और आपको प्यार व्यार कुछ हो गया है सर एक बात याद रखो चारी हर किसी के महबबत के पीछे दर्द भरी कहानी चुपी होती है उस दर्द को सहकर ही हमारी महबबत सफल होती है जैसे दिल का दर्द? या, ठीक चे सर आज और अभी से मैं आपका चेला बन कर आपकी मदद करूँगा अगर तुम मेरी जगह होते तो तुम क्या करते माई होनहार कॉलेज के होनहार स्टुडेंट्स सर, चाचा शेरू ने कह था आराम होनहारों का काम है हम नेक्स्ट वीक के आर्ट इंग्जिबिशन के बारे में बताने आया है हमें शॉटकट कंपनी के एमडी मिस्टर चैतने की तरफ से स्पॉंसर्शिप मिला है पूरा 10 लाग का लेकिर उसका भी एक शर्त है मैं हम लोगों को उसका एक जानदार पोर्ट्रेट बना किया इक किफ्ट करने को मंगता जानदार क्या शानदार भी बना दूंगा अभी पिछले ही हथे मैंने एक तस्वीर बनाई थी मैने पडोस के खडू संकल की अब उस तस्वीर पे एक बहुत बड़ा हार चड़ाए क्योंकि वो खुदा को प्यारे होगे अगर वो एमडी भी मर गया तो दसलाग क्या तुम्हारा बाप देगा मैं तुम रहने दो एक तो डेट साल से कॉलेज का फीस नहीं दिया ओपर से आने वाले पैसे को पनाऊती ही लागा रहा है सिट आउन माइडियर अन्नु ये ना हमारे कॉलेज का मोस्ट प्रस्टीजिस इश्यू है और पिछले आट एक्जिबिशन में तुम चैंपिन रहे चुका है अगर तुम लोगों को पेंटिंग बनवानी है तो नो तारीफ वरना यहां से दपाओ जाओ दस लग का सवाल है अन्नु प्लीज पोट्रेट बना दो और मत भूलो तुमको ये फर्स पैस भी देंगा क्या सच में बनानी होगी यस मैं डियर ठीक है शाम को तुम दोनों रा सब्सक्राइब काम बन गया थैंक्यू सो मच सर आपने लाइफ बना देंगा वरना यह अकडू लड़की एक बार कमेट्मेंट करती है तो अपने बाप की भी नहीं सुनती है यह दबंग की चोटी बेन खमांड है सर चालू तहीं जाओ तुम दिखाई नहीं दे रही हो क्यों मुझे क्यों देखना है मेरी आखों में देखो ओके बिल्कुल जील जैसी आखे हैं इनमें टूप जाने का मन करता है आखों में नहीं नाख को देखो उफ यह नकरा और यह अदाएं उपर से नाख पर गुस्सा कमाल है वैसे तुम्हारे होट गुलाब की पंखुडियों की तरहां क्यूट है मैं उन्हें देखता हूँ सर आखोई सेल बाजार न थी मैडम जा के रही है वहीं पर देखो आर्टिस्ट के बात नहीं मानोगे तो आर्ट की वाट लग जाएगी है ना मैडम बेंग फ्रूट लियो अभी तो एक ही लाइन खीची है इतनी जल्दी भूख भी लग गई चारी बेचारी को भूख लगी होगी यू कंटिनियो अनू यू कंटिनियो आपके आद की कमाल की कारीगरी देखकर आईना जेरी ने रांग तो ही जासे आप तो लेडी पिकास हो मेडम सच में हलो फोन तो मेरे पास है पर ब्लूटूथ मेरे कान में है ना हाँ समझ गया समझ गया अनू सॉरी अर्जन कॉल एक काम करो यह सब लेकर शाम को घर आजा ह ठीक है ओके बाई ठीक है मैं आ रहा हूं सर कली आपको वड़ाब होगे लिए दस रूपे दिये थे सर बात एक घंटे की हुई थी और आप 15 मिनिट में बाहर आ गए एक ही दिन में पूरा एक घंटा साथ बिता कर खत्म थोड़ी करूंगा सोचा चार-पांच दिन 10-10 मिनि सर लोग मेरे हाथ से पोट्रेट बनवाने के लिए लाइन में खड़े रहते हैं और वो खुद को समझता क्या है पोट्रेट बनाते वक्त अचानक चला गया और मुझसे कहता है कि शाम को घरा जाएंगा शांत हो जाओ उसको घर में कोई वर्क होईंगा उसकी तरफ से मैं म माफी मांगता हूं माफी तो उसने भी मांगी थी लेकिन मैं जो होट हुए छोटी-छोटी बातों से होट होएंगा तो हाट पर असर बढ़ेंगा पोट्रेट बनाते वक्त मैंने तुमारा फोटो कीच के कॉलेज का वेबसाइट पे डाल दिया कॉलेज का सारा लड़का ल चल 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 कमान कमान क्या बात है है हलो भाई साब मारी बेन आपको बुला रही है है हाँ आनू हाई कहने नहीं आई हूँ यहाँ आकर बैच और मुझे अपनी पोट्रेट पूरी करने दो पेंटिंग में पसीना अच्छा नहीं दिखेगा न और वैसे भी अभी मेरा मूड नहीं है हाँ सुभा फ्रेश होकर तुमसे मिलता हूँ ओके सी यू बाई तू एसी में पेंटिंग बनाना पसीना नहीं आएगा गुड मॉर्निंग अनु तुम लोग बिना नहाए चले आए एक कम चिंपैंजी लग रहे हो अब जल्दी से किसी पार्लर में जाओ और अपना बासी चेहरा चमका के आओ उसके बाद ही आना वरना मेरा मूड चला जाएगा और हां ब्रश करके आना क्यूंकि ब्रश करने से पर अपना ब्रश करने से क्या फरक पड़ेगा कौन से लोगों को पता चलने मुझे तो पता चलेगा ना अनु तुमारे दोस्तों को पेंटिंग के बारे में कुछ नहीं पता अलबीद है सर अगर पेंटिंग अच्छी नहीं बनी न तो इसका बड़ा बैनर शौचाले पर लटका दूला आखेर आप लोग मारी बैंड ने सबचते क्या हो एक बार अन्नी पेंजल चालू हो जाये तो पेंजल रुक जाये लेकिन बैंड नहीं रुकती लगता है तमारी बैंड रो बाब का पेंटिंग बनाईये वें तर ने तो लंगूर में हीरो बना दिया तैयार थाई जाओ सर चारी मैं तो अपने एक्जाम में भी इतना नर्वस नहीं हुआ था खूब सूरत कारी-गरी को देखने की बेकरारी बढ़ती जा रही है चलो देखते है रेड़ी वान टू टू त्री आपका बुडापा इसने अभी ही बता दिया तुझे के मैं इतना बुरा लगता हूं वो जब छोड़ो अभी इसे शौचाले पही लगाना पड़ेगा क्या हूआ कैसी लगी इतनी अच्छी है इतनी अच्छी है क्या मैं कंफ्यूज हो रहा हूं कि पेंटिंग म वो असली है या मेरे सामने जो खड़ा है वो असली है उस हट्टी-कटी मोना लिसा को देखने के बाद आज दूसरी बार मेरे कलेज और किड़नी को ठंडक मिल रही है ऐसी कमाल की पेंटिंग दुनिया में सिर्फ यही बना सकती है बॉस आदमुच्छ है बॉस कहीं इसे न लेकिन बाकी तो रोम रक्राट और करेक्ट भन्यूच अनु इन दोनों को देखकर लगता हो दाल में कुछ काला है पींटिंग खराब है, खुद की शकल दिखिए हाईने में अरे ओ मैडम, आपकी ये दोस्त ऐसी क्यों है, दिन बार आग में घीर डालती है, घर पे रोटी में डालने को बोलो न अनु, तुम्हें गुस्ता करने की कोई जरूरत नहीं है, एक काम करते हैं, किसी को बुला कर पूछ लेते हैं, अभी प्रूव हो जाएगा, एक्सक्यूज मी बॉस, जरा एक मिनिट यहां आएंगे प्लीज, अब लड़की नहीं है, जो घूर रहा है, बोलना तु यह, यह मै नहीं हूँ, मेरा बाप है, अबे, तस्वीर में कोई गुंडा लग रहा है, इसका मतलब यह नहीं कि वो तेरा बाप है, यह मेरा बाप नहीं है, तो क्या तेरा बाप है, महारो बाप, अबे, मेरे बाप का चेरा इतना घटिया लगता है, टेड़ी नाग सूझे हुए हो, तेरा बाप जो जनम भी ले ले लेगा ना, तो भी इसके जैसा नहीं बन सकता, यह, मेरा बाप कॉंटेस्ट में नहीं खड़ा है, सुभा सुभा इसका चेरा देख ले तो आजारी, मूखो ताला लगा, तमारो इतनी बईसेती में सह नहीं कर चारी, सुरी, मैं अपने अबे, चल, चल, निकल, अनू, ऐसे लंगूरों से अच्छा है, किसी जानकार को बलाते हैं, बहुत हुआ, तुमनी यहां मेरी इंसल्ट करने के लिए, मेरी कलाकारी पर शक करने के लिए, और मेरा मजाग बनाने के लिए, उस जाहिल गवार को यहां बुलाया, तुमारी हि कैसे हुई? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, तुम मुझे गलत समझ रही हो, मैडम, तुमें बिल्कुल बुरा नहीं मानो, मैंने कुछ सूचा है, एक्जिबिशन में जो भी इस पकोडे वाली शकल को पहचाने गा, उसे प्राइज में हम एक भजिया देंगे, और क्लू के लिए बॉस चटनी लेकर खड़े रहेंगे, अपना मुझ बं रखो, कुछ और कहना तुम आट डलूँगी, मैं सब समझ गई, मैं तुम्हें भाव नहीं दे रही थी, तुम पेंटिंग में मिस्टेक निकाल कर मुझे गिल्टी फील कराने की कोशिश कर रहे थे, अरे, आप कहें तो मैं पांच लाग की डील साइन कर लूँ, इसके लिए डैट से क्या पूछना, तुम भी तु कंपनी के जॉइन टिम्डी हो, पांच लाग दे कर डील साइन कर लो, ए, वे जुल्म की बाते करके इसे बिगाड रहे हो, बले ही ये मेरा बेटा है, लेकिन मेरी मर अजी से बना हुआ खाना तक मैं नहीं खाता, मेरी इजाज़त के बिना मेरे घर में एक चिडिया भी अपने पर नहीं फड़ फड़ा सकती, आई बात समझ में, हलो, हालो, हाँ ठीक है सर, फोड़ा टाइम दीजे, मैं वही पहुंचता हूं, हाँ, ओके, क्या जाओ चो, औ और आप तो गरम दूद में च्छलांग लगाने की बात कर रहे हो, हर बार आप उसे मिलते हो, और किसी को बक्रा बनना पड़ता है, इस बार किसे बक्रा बनाए, मने सु खबर, गांडो तो ही गियो, एक-एक दिन करके जो इज़त कमाई थी, वो बरे बाजार में लुड़ गई, मैं तो मुझ दिखाने के लायक भी नहीं रहा, लोग प्यार में अंधे होते हैं, और मैं बिना प्यार के ही नंगा हो गया, लगता है खेत के बीच मुझे चिडिया के लिए खड़ा कर दिया है, अगर जरा से भी हवा चली, तो हो जाएगे मारी इसन ने खली-बली, कुमारी, मुझे कोई अच्छा सा आइडिया बताओ ना, अन्नू, जिससे मैं कुमारी को पटा सकूँ, उसके पास जा करीब पूछ लो न, मैडम आप भी ना मजाग अच् काम है, लेकिन तुम सोच भी नहीं सकती हो कि कुमारी के लिए कितना मुझकिल होगा, मैं पूछ लूँगा तो आसानी से हा कह देगी, बहुस, तमारो प्यार केटो प्योर चे, मेरा प्यार कोई घी नहीं है, जिसे प्योर होना चाहिए चारी, प्यार शब्दों में बया न हो या खरबुजा, आज उठा लेंगे बोचा, चलिए जर टेंपररी प्यार बुलावे छे, चारी, मतलब पर्मन प्यार, चलिए, चारी, ना बॉस, मैडम पीछे से आ रही है न, येस बॉस, मारी वाट लागी, मनने बहुत डर लागे है साहब, आप मारी बेन को बिलकुल भी नहीं जानते, आनू गुस्सो बहुत डेंजर है, एटलो ड्रामा करके, मनने इस गाड़ी में बिठा के, तन्य बेना ने केसे बटाओगे, मनने कुछ समझ में नहीं आवे है, तुम्हारी आनू मैडम में, बहुत ज्यादा इगो है, मतल, इसे कहते है, परसन सेंस ऑफ स किसी और को मिलेगी, ओ, तो आ बात है, अब बात मारी समझ में आई, कल रात जब मैं बेन से मिलने गई, तो वो ऐसे गुमसुम्ती जैसे किसी ये ख्याल में डूबी हो, अच्छा, अरे आ भाई साब, जब रात को पानी पीवा उठे, तो दो बजे तक वो जाग रही थी, जमतकार हो गे हो, जारी, बास, लगता है हमने जो तीर चलाया था, वो ठीक निशाने पर जाकर लगा, ये मेरे मेक्यानिक का नंबर है, जाकर अपनी गाड़ी रिपैर कर वालो, मैं पे कर दूँगी, दो ठक एका आदमी, अपनी खटारा लेके दफाओ जाओ, इधर आ, मुझे उंगली दिखाता है, उंगली काट के रख दूँगी, इतनी असानी से कहा जा रही है, हाँ, वो गाड़ी बीच में लाया था, एक तो पीकर गाड़ी चला रहा है, शुकर कर कंप्लीन नहीं की, हाँ, चाल, तुझे बताता हूँ, बहुत गमर्डेना तेरे को, चाल, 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 कौन है रहा तू, और कौन होगा, उसका लवर लगता है, क्या सही गैस मारा है यार, मुझे प्यार करना भी आता है, और प्यार में हड्डियां तोड़ना भी आता है, तो चलो इसी बात पे, बजाओ रहे, तौगा, और अब नजारा पदल चुका है, हीरो के सामने इस वक्त है, एक नहीं, दो नहीं पूरे चार चा जिने रहना होगा होश्या हीरोईन मुस्कुराई इन सब की शामत आई ये लगा चोगा नहीं मिला मौका हो रही है जबर्दस धुलाई गुंडों को उनकी नानी आदाई हीरो जानदार है उसकी फाइट शानदार है पबलिक देख रही है सारा नजारा कैसे हीरो ने विलिंग्स को मारा क्योंकि इनों ने किया है हीरोईन पर अज्याचार और ये रहा फिनिशिंग टच अब ये तो हो गया सॉरी मैड़म गल्दी करके माफी मांगता है ओके अब तो ही गोशान्त हो गई ना सॉरी अन्नू उनके सामने मैंने कहा कि मैं तुम्हारा बॉइफ्रेंट हूँ वैसे तुम्हारी जगह कोई और लड़की होती तो भी मैं यही कहता बस फाइट से पहले मैंने एक डायलोग मार दिया सीरियसली मत लेना हम? सी य बाइ अनू, गुद मॉरिंग साड़े नौ बज चुके है चला बूट जा हे सुबा सुबा तंग करने आ गई कुमारी कहा है अरी वो, वो सुबा उटकर टिप टॉप बनकर चहतन्या से मिलने चली गई उसने कहा कि जब तुम उट जाओगी तो उसे कॉल कर देना चैतन्या, इस टूमच तुमच क्या है, बेहन के साथ खाना खाना गलत है क्या चैतन्या, मैं बाद में मिलती हूँ, बाई कुमारी कहा है मेरे दिल में वो फिजिकली इस वक्त कहा है ये बताओ चाहे फिजिकल हो या मिंटल हो अब वो हर तरह से मेरे दिल में है चैतन्या, मुझे ये सब पसंद नहीं है तुम उससे प्यार मत करो क्यों, क्या हुआ, शायद उसे भी मैं पसंद हूँ तो क्या हुआ तो, अगर उसे मैं पसंद हूँ तो, शायद जल्दी मेरे प्यार का जवाब भी दे देगी अगर तुम्हे प्यार करना ही है तुम मुझसे कर लो क्या कहा है तुम मुझसे प्यार कर सकती हो वो सब मैं नहीं जानती पर तुम जैसा प्यार कुमारी से करते हो मुझे भी वैसाई चाहिए और जो कुछ तुम कुमारी के लिए कर रहे हो वो मेरे लिए करो चलो अब जल्दी से मुझे आए लव यू कह दो लव यू चू कहके मैं एकसप्ट कर लूँगी चाहे समोसे का ओर्डर दे रही हो क्या जब प्यार होता है तो उसका इजहार किया जाता है और जब तक प्यार अपने दिल से नहीं निकलता न उसका कोई फायदा नहीं होता आँखों में देखकर ही पता चल जाता है कि कोई तुमसे प्यार करता है प्यार ऐसे नहीं किया जाता वैसे भी ये सब बाते तुम्हें समझाने का कोई फायदा नहीं होगा तुम तो प्यार के लिए बनी ही नहीं हो अगर मैं तुम्हें प्रपोस करूँगा और तुम मेरे प्यार को मान भी जाओगी न फिर भी पूरी जिंदगी मैं अकेला ही तुमसे प्यार करता रहूंगा और तुम प्यार करोगी अपने घुरूर से मतलब? मतलब मैं ही तुम्हारे लिए बैटिंग करूँ, मैं ही बोलिंग करूँ, मैं ही फील्डिंग करूँ, मैं ही जाकर कैज भी पकड़ू और इतना सब होने के बावजूद हम दोनों की क्रिकेट मैच में आखिर में आखिर में आउल भी मैं ही हो जाओ अनू प्यार में न, दोनों के बीच सही अंडिस्टैंडिंग होना बहुत जरूरी है हम शादी कर लेंगे, लेकिन अपने आप से पूछो के तुम उसे जिन्दगी भर निभा पाओगी वो जिम्मेदारी तुम्हारे बस की बात नहीं है चारी तो मुझसे कली कह रहा था सर, अच्छा हुआ आपको कुमारी से सच्चा प्यार हो गया ना कि उस अनू माडम से अगर आप उसको मेसेज भी करते कि मैं तुम्हें किस करना चाहता हूँ वो किस करने के बदले आप से और दूर चली जाती मैं तो बच गया जैने माडम से बच्चा प्रक शर रच करने के बच्चा मनग् माडम से पहा शे यार आप सब्सक्तली लिए हो जाप भी करते कि मैं तो हो यार आप 설ule अरे बेन, अठे क्यों बेटी हो, पता है मैं आपको सवेरे से ढून रही हूं, तन्य भूख नहीं लागी, देखो, बारेश आने वाली है, घर में चलो बेन, सारी मुसीबत की जड़ तू ही है, मेरा दिल और दिमाग दोनों कराब कर दिया, तेरी वज़े से मैं इतनी चीफ हरकत कर बैठी, किसी के उकसाने पे मैं सब कुछ भूल कर उससे कैसे प्यार करने लगी, मैंने उसका प्यार पाने की कोशिश की, जो मुझे नहीं किसी और को च जाता है, मैंने प्यार छीनने की कोशिश की है, मैं भूली गए थी कि मैं कौन हूँ, तुम एक इंसान हो, एक औरत हो, बस गुरूर में अंधी हो गई हो, अगर आप भी नहीं समझी तो तुम बेवकूफ हो, ये सब तुम्हारी वज़े से हुआ है, मुझे उंगली दिखा और नेरी लड़की हो, और कुछ नहीं, इगो, तुमसे ज्यादा इगो मुझ में है, पर उसे कब और कहा दिखाना इसकी अच्छी समझ भी है मेरे अंदर, जो तुम में नहीं है, ये गुसा भी तुम्हारे उस गुरूर का नतीजा है, मैं कबसे उस गुसे को प्यार में ब प्षिर होगी तुम, हाँ, बोलो, तुम उनके दांत तोड़कर उने छट से नीचे भैंग दोगी, तो फिर सोचो तुमने मुझे किस क्यूं किया, क्योंकि तुम मुझे पसंद करती हो, क्योंकि तुम मुझ से प्यार करती हो, और तुम अपने गुरूर की वज़ह से कुम अने ही नहीं दे रहा है, बस अब बहुत हो गया, तुम मेरे लिए सही नहीं हो, मैं तुमसे प्यार करता था, इसलिए तुम्हारे पीछे पड़ा, क्या कुछ नहीं किया, ताकि तुम्हें देख सकूँ, तुमसे बात कर सकूँ, तुम्हारे साथ थोड़ा सा वक्त विता स लेकिन अगर तुम मुझसे दूर रहना चाहती हो, तुम मुझे भी फर्क नहीं पड़ेगा, बाय आनू क्यादे रहना। तुम ने मेरा नमबर ब्लॉक क्यों कर दिया। मुझे तुमसे बात ही नहीं करनी है तो मैं नमबर रखे क्या करूँ आखिर तुम ऐसा क्यों कर रहे हो एक तरफ तुम कहते हो कि तुम मुझसे ज़ादा किसी और से प्यार नहीं करते और दूसरी तरफ तुम मुझसे दूर रहकर मेरी शकल भी नहीं देखना चाहते जानते हूं मुझे कैसा महसूस होता है लाइफ में पहली बार मुझे ऐसा लगा कि मेरी जिंदगी किसी के बिना अधूरी है और उसके बिना मेरा कोई वजूध ही नही एक लड़की के लिए सबसे कीमती चीज उसकी इज़त होती है मैंने तुम्हें किस किया था भूल गए पहली बार जब तुमने मुझे देखा था मैं तुम्हें पसंद आ गए थी और उसी दिन तुम भी मुझे पसंद आ गए थे जब तुम हर जगा मेरे पीछे आते थे तुम मुझे देखकर बहुत अच्छा लगता था दिल को सुकून मिलता था जब तुम हमारे कॉलिज के आर्ट एक्जिबिशन के सिलसिले में आये थे तब मुझे लगा कि तुम मुझे प्रपोस करोगे लिकिन तुमने कुमारी का नाम लिया और मेरा इगो होट हो गया मुझे बहुत बुरा लगा मुझे लगा तुम मुझे से दूर हो जाओगे और इसलिए मैंने तुम्हें प्रपोस कर दिया मैं भी तुमसे बहुत प्यार करती हूँ चलो मुझे आया लव्यू कह दो लव्यू जू कहके मैं भी एक्सप्ट कर लोगी मैंने बहुत इंतजार किया कि कब तुम आओगे और मुझे प्यार का इजहार करोगे मैंने तो खुद आकर तुमसे अपना प्यार मांग भी लिया फिर भी तुम्हें समझ में नहीं आया चैतन्या कि मैं तुमसे कितना प्यार करती हूँ माना मैं दूसरी लड़कियों जैसी नहीं हूँ पर मैंने कोशिश तो की मुझे भी बुरा लगा मेरे गुरूर को मेरी नादानी समझ कर मुझे माफ कर दो, पर मेरे प्यार को भी तो समझो, मैं अपने इगो को इससे जादा और नहीं गिरा पाऊंगे, प्लीज चैतन्य, प्लीज तुम्हारे प्यार के मुकाबले, मेरे एगो इतना बड़ा नहीं है, कि तुम्हें मना कर सकूँ मेरा बेटा छोटे से छोटे फैस्टे लेने से पहले मेरे पास आकर मेरी मनसूरी लेता है पर इस घर की बहु चुनने से पहले एक बार उसने मुझे बताना ज़रूरी नहीं समझा सौरी पापा, सौरी कहकर तुम अपने इगो को शांत कर सकते हो लेकिन मेरी इजाज़त के बेना तुम इसे अपनी बीवी नहीं बना सकते, माइंड इट अनु सुनो, चलो मेरे साथ कहाँ चलना है? क्या चालू से मतलब? सर को मनाने के लिए और कहाँ? नो वे! अरे! So, you want to marry Chaitanya? जी हाँ Oh, that's nice Please, मेरे पैर देख रही हो तुम्हे मेरे पैर पकड़कर उसे मुझसे मांगना होगा Uncle, please accept our love उसके बाद मैं सोचूंगा Come on Sorry, नहीं कर सकती बेटा, बड़ों का अशिरवाद लेने में कोई बुरी बात नहीं है तुम इनका अशिरवाद ले सकती हो Please, don't force me, auntie मुझे किसी के पैर चुना बिल्कुल पसंद नहीं है मैं तो ऐसी ही हूँ और मैं किसी को खुश करने के लिए खुद को बदल नहीं सकती हूँ ये मेरे उसूलों के खिलाफ है आगे आपकी मरजी फिरसे सोच लीजे अगर मैं पसंद हूँ तो ठीक है बढ़ना आपकी मरजी प्लीज चैतानिया मुझे लड़की पसंद है ओ, I'm serious I'm serious, I'm not joking तुम्हारे अंदर मेरे घर की अच्छी बहु बनने की सारी qualifications कूट-कूट कर भरी है इस वक्त मुझे तुम्हारे भीतर अपना ही रूप दिखाई दे रहा है मुझे अच्छा लगा कि तुम्हारे लिए तुम्हारा self-respect बहुत जरूरी है और इसकी वज़े से तुम किसी के आगे छुपना नहीं चाहती ये भी अच्छा लगा सिच्वेशन चाहे कैसी भी हो तुम अपने एगो से कॉम्परमाइज नहीं करती है है सॉप सिरियस्टी चैतन्य मै तो इतना ही काहूँगा कि तुम्हे असली हीरा चुना है साच्छू बोलेचे सार साच्छू बोलेचे सर लिव टो मी आई शॉल टेक केर अफ इट थैंक्यू सार चैतन्य उन्होंनों मुझे प्रेजिडेंट चुन लिया है कमाल हो गया बताये ये फाइव यूर्स ते उस पुजिशन के लिए ट्राइ कर रहे थे अनू ये सब तुमारी वज़े से हुआ है इनके घर आते ही मुझे गुड्यों सुनने को मिल गया बहुत बहुत बदाई हो सर आपको टक्करवाला मिली गया काई काई करना बंद का सबको पता चलना चाहिए कि आप प्रेजिडेंट बन चुके है तुम्हें अरेंजमेंट कैसा लगा अच्छा है ना बाकी सब तो ठीक है लेकिन वहां थोड़ी गड़ड़ अब सही है शुट अप याद है उस दिन हमारा उससे कितना जगड़ा हुआ फिर भी उसने आज सब कुछ भुला कर हमें यहां बुला लिया है पागल है क्या वो सिर्फ हमें अपना रुद्बा दिखाना चाहता है वो देख आँ भाईसाब वेल्कम कॉंग्रेट्स थैंक्यू जी शंकर राओ जी थैंक्यू फो कमेंग आप जामते हैं बिना किसी के आगे गिड़गिड़ा है या भीक मांगे मुझे ये पुजीशन मिल गए बस आपको बताना चाहता था थोट यूड नो इस तो आप कर चुके आज फिर नहीं ऐसा कुछ नहीं यह दरसल था राजश्वर जी अरेजमेंट तो बड़ा शांदार किया थैंक्यू सो मच पर इसका क्रेडिट मुझे नहीं चाहता तो फिर? इस प्यॉर्ली बिकॉज अफ माई डॉटर इनलो डॉटर इनलो? येस डॉटर इनलो बिल्कुल सही सोना आपने शंकर राओ जी शी मस्ट पी हाहा देर शी गुलाब और गेंदी का कॉम्बिनेशन अच्छा है न? मैं घलत नहीं हूँ तो ये वारंगार वाली लड़की है न? इसे कौन नहीं पैचानता? ये वह ही है लगता है ये लोग इसके बारे में नहीं जानते तुम भी ना जगण है इस रिष्टे को उसके घरवालों ने खुशी-खुशी मान लिया? मैंने मान लिया यही बात है मैंने मन्जूरी देदी बात बन गई मेरी इच्छा से ही तो ये मेरी बहु बन पाएगी शायद आपको गलत फेहमी हुई है हमारा तो सिर्फ जगड़ा हुआ था इसलिए रिष्टा तोड़ दिया पर यहां बात अलग है भाई साब मेरी बात मानिये उसके घरवालों से बात करके उनकी मन्जूरी ले लीजिए क्योंकि आप जैसे लोगों को उसके परिवार वाले हमेशा जूते की नोक पे रखते हैं यह क्या पकवास कर रहे हो तुम हाँ हमसे मिलवाने से पहले उनकी मन्जूरी ले लीजिए उसके बाद ही हम सबसे मिलवाईए नहीं तो बाद में शर्मिंदे की जिल नहीं पड़ सकती है एक बार मैंने फैसला कर दिया तो मुझे किसी और के फैसली की जरूरत नहीं है शंकर रहा हो मैंने कहा ना कि मैंने अपनी मन्जूरी दे दी मतलब यह शादी जरूर होगी और यह प्रिटी मज फाइनल हो या नहो यह बाद में देखा जाएगा देखने के लिए कुछ पचेगा ही नहीं क्योंकि मैं इसी वक्त उनकी सगाई करवातूंगा फिर देखते कौन रोकता है एंगेजमेंट के लिए उसके फिंगर में रिंग डालनी होगी जिसके लिए वो कभी हा नहीं कहेगी लगता है आप उसे जानते नहीं कोशिश कर लीजे एक्स्क्यूज मी फ्रेंड्स ये एवरिबड़ी अटेंशन प्लीज उन दे स्टेज तैंक यू, तैंक यू सो मच आप सभी का मेरे इस खुशी के मौके पर आने के लिए शुक्रिया मैं आप लोगों को एक छोटी सी बात बताना चाहता हूँ आप, एक्चली ये छोटी सी बात नहीं काफी बड़ी है इस वेरी इंपोर्टन मोमेंट जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ जैतन्य, माई बॉइ, कम आउन आप, कम आउन अरे जाओने सर जैतन्य को तो आप सभी जानते है वो मेरी कमपनी का एक होनहार और महंती M.D. है अरे देख क्या रही हूँ, उपर आजाओ, उपर आजाओ बेटा जाओ बेटा, तुम्हें बुलाएगे यहाँ आओ बेटा जाओ जाओ तो आप सब के आशिरवाद से ये दोनों अपनी जिन्दगी साथ निवाना चाहते हैं और मेरे वेल विश्यर मिस्टर प्रभाकर के आशिरवाद से आज आप सब के सामने इन दोनों की एंगेजमेंट होगी ये क्या कह रहे हैं? तांक यू, जस्ट नीद यूर ब्लेसिंग्स अबबा, ये सदिनली क्या कर रहा है? आपको अभी डेट तो अनाउंस करने दो ये सगाई के बाद बता देंगे ना, शांत हो जाओ भी ये क्या कर रहे हैं? कम से कम अच्छा मुहुर तो देख ले थे मुहुर देखकर ही तो मैंने ये फंक्शन रखा हुआ है पंडित ने भी कहा था कि अच्छे कामों के लिए पॉफेक्ट डे है अब लाओ अपनी अंगूठी दो, तुभारे बेटे की सगाई हो रही है अलो, कैसे हैं? बापा, प्लीज ऐसा मत कीजी, प्लीज अनाउंस्मेंट हो चुकी, आप कुछ बदल बदल नहीं सकता उस शंकर राओ की तरफ ज़रा गौर से तेखो अंदर ही अंदर मुझ पर हस रहा है कमीन, कह रहा था कि मैं ये सगाई नहीं कर पाऊँगा शंकर राओ जी बापा, उस आत्मी की वज़े से आप मेरी शादी, मेरी बड़ी बैंसे, वहले कैसे कर से तेखो रहे, don't worry, चैतन्य, मैं अच्छी तरह जानता हूं कब क्या कैसे करना है रभागर जी, आईए, आईए, प्लीज, तश्री फलाइए चैतन्य, यह अखर हो क्या रहा है, तुम कुछ बोलते क्यों ने, अनु, वह हमारी बात नहीं मानेंगे, वह ऐसे ही है, फिलाल हम उन्हें समझा नहीं पाएंगे, अनु, सगा ही कर लेते हैं, मैं बाद में सब संभाल लूँगा, ओके, I can't accept all this, अनु, प्लीज, मैं कह रहा गणिलियेily और भुछ धेका हाएं, मूुछ निकला जारे़, qamon, let's go यह तुम्लो चैतन्यन, यह हुय रूबेगे वाद बात मुबाराको पाद बात में दुना माग वल्यन दंदुना अनु को भेजवना तो दमकी देने वाला होता कौन है और तुझे अंदर किस नहारे दिया अपने आवाज नीचे कर और मुझे से बिना पूछे इसकी सगाई कैसे करवा दी जानता नहीं हो मुझे अब तुम सब मरोगे रुख जाओ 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 कर रहा है तू अनु कौन है इसे मेरे मामा के बिना तो इन दोनों के शादी करवाने चला था अब तुझे कोई नहीं बचा सकता तुम सब मरोगे तुम्हारी वो हालत होगी के मौत के फरिष्टे भी थरा जाएंगे मेरी डेली इस पर पदम रख्या तुम मुझे धंके तहरी जबान खीच लूँगा तुझे कोई अ तुम्हारी पापा ने गल्ती कर दी शैतन्या मेरी शादी मेरी मर्सी से नहीं हो सकती अगर मेरी मम्मी को पता लगा तो आज के बाद हम कभी नहीं मिल पाएंगे मुझे जाना होगा अनुख अनुख मेरे फंक्शन बे आकर मेरी पेश्च थी की मैं इस कमीने को है का है वाज माई जी सर फोन लगा कमिशनर को फोन लगा और मुझसे बात करवा हलो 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 कमिशनर आपके दोस्त होंगे पर सी एम उनकी जेब में आखर ये शैलजा रेड़ी है कौन बेटा उससे प्यार करने से पहले तुम्हें पता लगा लेना चाहिए था कि उसकी मा कौन है वरना वो ऐसे नहीं चली जाती तो फिर बताओ ना कौन है वो उसके बाद देखताओ मुझे क्या करना तो सुनो अगर कोई भी उस औरत से टकराता है तो वो उसे पूरी तरह तबाह करने की ताकत रखती है उनका नाम है शैलजा रेड़ी तो बात यह है कि कोई उसके गुरूर को तोड़ेगा तो वो उसे छोड़ने वाली नहीं है आपका इगो तो आपने मनाया है पर उसका इगो जेनिटिकल डिसॉर्डर है खानदानी है, बीमारी है यहां तक कि उनके पूरे गाओं में उनकी इजाज़त के बिना कोई शाधी भी नहीं कर सकता जरा सोची आपने तो उनकी बेटी की ही शाधी उनकी इजाज़त के बिना तै कर दी है अब तो भगवानी मालिक है हाँ, एक और बाद इस फंक्शन में आपने मुझे इसलिए बुलाया था ताकि आप कई को सटिस्फाई हो सके पर इगो सटिस्फाई हुआ मेरा थैंक यू 25 तारिक याद रखिएगा पाच्पाइफ फॉन लाई पापा बस कीजिए बहुत हुआ बहुत किया आपने अब इस बात को और मत बिगाड़िये शांती अपने बॉइफरेंट से शादी नहीं कर पाई क्योंकि आपने उसके परिवार वालों का अपमान किया लेकिन अब मुझसे मेरी अन्नू को मत शीनिये प्लीज फोन नहीं उड़ा रही है बेन चैतन्य साब सवेरे से दस बार कॉल कर चुके है बात करो ने बस बस बात करो हलो क्या हुआ क्या हुआ मतलब तुम्हें लगा मैं तुम्हें इतनी जल्दी भूल जाओंगा तुम्हारा पीज़ा चौड़ दूँगा वारंगल पहुँचने माले हैं मैं तुम्हारी मम्मी मतलब मेरी सासुमा को किसी भी तरह कन्वेंस कर लूँगा तुम यहां आ रहे हो मेरी मम्मी को जानते हो ना अनू मैं तुम्हारी मम्मी को सब अच्छी तरह से समझा दूँगा मैं उनसे माफी मांगूंगा, चाहो तो रिक्वेस्ट कर लूँगा, किसी भी तरह उनके गुस्से को ठंडा कर दूँगा, मुझे नहीं लगता मेरे दिल के बाद सुनने के बाद वो मुझे मना कर पाएंगी, अगर कुल्हाडी पर ही सर्माना चाहते हो तो आजाओ, ओके, ए तुम्हारी मम्मी का है, देख ले न, उन्हें मैं इतना पसंद आऊँगा कि खुशी-खुशी शादी करवा देंगी, अपनी आवाज जरा नीचे रखो, उन्हें पता चल गया न तो तुम्हें जान से मार देंगी, ऐसा क्या, मतलब तुमने सगाई का भांटा फोड़ दि मम्मी को आज के बारे में पता नहीं चलना चाहिए, अगर आपने उन्हें बताया, तो मैं खुशी कर लूँगी, आपको मेरी कसम है, मामा जी, बादा कीजे मुझ से, ऐसा फिर मत करना आनू, तुम जो को होगी वही होगा, प्रामेस, प्रामेस, अगर वो सच नहीं जानती तो उन्हें हम बता देंगे, उसके बाद वो करेंगे भी क्या, फिर मेरे जैसी हालत हो जाएगी, फाइव स्टार में शेफ था मैं, अब कर्ची लेकर खाना बनाता हूँ, ना इस टू मीट यू सर, तन्ने शेल जा, अम्मा को पेचानते नहीं हो, अगर अठे होती तो, मरी क्या हुआ, अम्मा, तो इसमें डर्ना क्या है, कहदो हम तुम्हारे दोस्त है, शुप करो, इससे पहले की मम्मी तुम्हें आ देख ले, जाओ यहां ते, अरे क्यों जाया, दिलवाले आया है, दुलनिया लेकर ही जाएंगे, मानिक राज, मैंने तुम्हारे लिए एक लड़का ढूणा है, बेटी, लड़का मी के लिए नहीं, यू के लिए ढूणा है, जानती हूँ, अब इन सब की आदत हो गई है, लड़का क्या करता है, मैं पताता हूँ बेटा, लड़का बहुत रिच है, और इसी घर में मानिक राज, जोग था मैडम, उनको लफा रहा था, पर वो लाफती नहीं है, क्या बंडल जोग मारता है, लड़का एक डॉक्टर है, मुझे बहुत पसंद है, मैंने उसे लड़की देखने के लिए बुला लिया है, पर इसके जोड़ी उसके साथ जमने चाहिए न, जैसे मेरी तुमारी वो सब शादी के बाद भी हो सकता है, तुम बीच में मत पढ़ो वेनू, चुप रहो, मैं कहां बीच में पढ़ रहा हूँ, पापा साही कह रहे है, उससे शादी मुझे करनी है, इसलिए मुझे पसंद आना चाहिए, अंडेस्टैंड मैडम, वो ऐसा होना च चेहरे पर केवडे का फूल खेला रहा था, आइ मेन उसको लफ़ाने की कोशिश कर रहा था, पर वो लाफती चीए, तुम्हारे लिए लड़का ढूणना मेरी जिम्मेदारी है, वो चाहे तुम्हे पसंद हो या ना हो, फर्क नहीं पड़ता, मानिक राज, मैं लड़का ख अब संजा पूरे महिने का राशन दू ही खतम करता है, हराम का लड़ू पचे का नहीं, एक और डलता हूँ, लड़ू पे लड़ू निकाल रहा है, अलवाई की दुकान खोलने वाला है क्या, अब अगर एक भी लड़ू निकला ना, तो वही लड़ू में तुम्हें, अब हारी अलमारी में डायमेंड नेकलस रखा है, देख कर बताओ कैसा लगा, क्योंकि मुझे पैसे देने है, पर कुर्ते पे अच्छा नहीं लगेगा, गधे, जब अकल बट रही थी, तू क्या छुट्टी पे था, शेलजा जी, अगर आप खुद यह हार उसे पहना दे तो उ इस दिन वो मेरी बात मानने लगेगी, उस दिन मैं उसे हार पहना होंगी हाँ बोले, तुम क्या कहना चाहते हो तुम और तुम्हारी मा ठीक से बात क्यों नहीं करते, समझ में नहीं आता, बीच में मानिक राज की क्या ज़रूरत है हम पिछले पांच सालों से बिल्कुल इसी तरह बात कर रहे हैं इस गाओं में सभी मेरी मा की इस्सक करते हैं वो जो भी कहती हैं, यहां के लोगों के लिए हुकम बन जाता है उन्होंने जिन्दगी में कभी हारना नहीं सीखा एक लौती बेटी होने की बज़े से मैं भी अपनी मा के ही तरह थे हम दोनों को देखकर लोग कहा करते थे कि यह दोनों तो बहने जैसी लगती है एक दिन एक छोटे से जगड़े की बज़े से हम दोनों के रिष्टे के बीच अचानक एक तरह आ रहा गए मुझे इन सब चीजों के लिए फोस मत कीची क्या तुम अपनी बर्जी चलाओगी मैं नहीं मानने वाली अनू बेटा देखिए ना मैं आर्ट चेंपेंशिप में फोस्ट आई हूँ कब तक इससे बात नहीं करोगे जब यह डॉक्टर बनेगी तो आब आचे गुट जब अनू एक्सिलेंट बॉस रास्ते का काटा साफ हो गया और नहीं तो गया तुम तो उनसे पिछले पांस सालों से कोई बात नहीं कर रही हो तो तुम दोलों की शादी से उन्हें कोई फर्क पड़ेगा तो भी वो कुछ नहीं बूलेंगी बेवजे का टेंशन लेने से अच्छा है बीजाने टेंशन में डाल दो तीस साल बात भी मुड़के देखोगी तो यही म्यूट टेलिविजन दिखेगा इसलिए चिंता छोड़ो और सुक से जीओ एक दिन खोदी मसका मारने आ जाएंगी तब तुम भाव खाले ना बुढ और या कहने की वो चाहे जैसी भी है मेरी माँ है और मैं उनसे बहुत प्यार करती हूँ उनकी बुराई नहीं सह सकती चैतन्या मुझे मेरी माँ वापस चाहिए अब उनकी खामोशी मुझसे और नहीं सही जाती मैं उनसे बात करना चाहती हूँ मैं समझता हूँ अनू इसकी बातों का बिलकुल बुरा मत मानो आज मैं तुमसे वादा करता हूँ मैं तुम्हें और तुम्हारी माँ को जरूर मिलाऊंगा और जब तक वो तुमसे बात नहीं करेंगी मैं उन्हें हमारे बारे में भी नहीं बताऊंगा जब तक ऐसा नहीं होता, शादी नहीं करेंगे, ओके? नमस्ति मेटम, आपके बारे में न्यूस पेपर में कुछ प्रिंट है मानिक राज हाँ आज मेरे कुछ दोस्त आने वाले हैं, तो आम हाउस तयार कर लो, वो कुछ दिनों तक यहीं रहेंगे मानिक राज, उन्हें बुलाने से पहले, मेरी पर्मिशन क्यों नहीं ली गई आँ, वही तो क्यों नहीं ली गई अपने ही घर में अपने दोस्तों को बुलानी की पर्मिशन लेनी पड़ेगी अरे नहीं, मेडम, ये तो आपका ही काष़ल है, और आप यहां की प्रिंसेस हैं मेरे दोस्त डॉक्टर्स है, मेरी तरह आर्टिस्स नहीं पर आपको तो डॉक्टर्स पसंद है ना डॉक्टर लाएके पर उसके बाद जाना हैं लाएके अब इसनों बुला ही लिया है तो आज आने दीजिए कुछी दिनों में आपसे डग के चले जाएंगे देख लीजिए डॉक्टर सैफ उनकी इस मीटिंग के बाद तुम्हार इस मीटिंग का नमबर है आजकल के गाउं काफी एडवांस हो गये हैं पहले के लोग खेत में लोटा लेकर जाया करते थे आजकुल तो बिजनेस मीटिंग होने लग गई है अरे लोटे से याद आया बच्पन में मैं भी लोटा लेकर जाने का एसी जैसा फीलिंग आता था आप भी सबका परसनल सोचा ले हमारे सामनी यह सब बात करे हो भूल गया क्यों रे, तूने मुझसे बिना पूझे ही अपनी शादी कर ली, यहां तक कि ये सब अपनी मा से भी छुपाया, पहले तो तू अपनी मा की बेज़ती किया करता था, अब तू शराब पी कर बंद कबरे में अपनी बीबी को मारता भी है, तुझी क्या लगा, वो औरत है, तो भी मेरे गाउ में रहकर, एक लो नल्लो केस के लिए एक लो मोटो ताम जम दे, मैडम साहिब, परिवार हमारा लोग भी हमार है, वो हमारी माह है, जैसा बात करना चाहे वाइसा करेंगे, चाहे जोरू को मारें या मा से बेज़ती करें, पर आपने हमारी घर की बात को आशा बना कर रख दिया है, और जो बखेडा खड़ा करने में मदद की हैं, उनका तो जुलूस हम निकालेंगे, और आप समझ ले, यह नोटंगी करके अगर आपको लग रहा है कि अम डर जाएंगे, तो ऐसा कुछ होने वाला नहीं है, देखे ना मा, आपके सामने धमकी द एक तो मेरी इजाज़त के बगएर तुने शादी कर ली, अब मुझे धमकी में दे रहा है, अब मैं तुझे इस गुणा की वो सजा दूँगी, कि तु कुछ करने के लाइक नहीं बचेगा, नर्सिब्भा, इसके कंद्रे पे धेर सारी लकड़ी बादो, और पूरे ट्रेलर देखकर एर निकल गई, और भी बहुत कुछ निकलेगा, पहले पेंदे तो, वकर टेकले, यही हारी है, पतली गली से निकल चलते है, अच्छा रहे का, भूल गया हम यहां क्यू आए, तुझे जाना है तुझा, तुमारा टाइम आगे है, और चलो चलो पहली पहल मैडम, स्मॉल मैडम के फ्रेंड लोग है, हलो माम, तुम लोग यहां किस प्रोजेक्ट के लिए आए हो, शादी करवाने के लिए, इलाज, इलाज करवाने के लिए, हम गरीब लोगों की सेवा करने के लिए एक हॉस्पिटल खुलना चाहते हैं, और उसी का सर्वे करने के एक्चुली हमें हॉस्पिटल का आइडिया अनु नहीं दिया था, उसने कहा था कि अगर गरीबों की मदद के लिए यहां हॉस्पिटल बने तो आपको बहुत अच्छा लगेगा, क्या ये सच है, अरे आप ही की बेटी है, भले आपसे बात नहीं करती, पर आपको बहुत आपकी तरह समझती है, आपकी तरह नहीं जिद्धी और अकडू, दोनों ही खुन पीती है, तब दूसरा तो मिनिट चुप रहेगा, शैल जा रेड़ी उन सब का साथ देती है, जो लोगों की भलाई सोचते है, जब तक आपको अच्छी जगे ना मिल जाए, आप यहां रह बेचारी, इसमें इसकी कोई गल्ती नहीं है, अनु से अपनी गल्ती की माफी मांगने के लिए, मैं यहां खुद अपनी सांस को मनाने आया था, ताकि हमारी शादी हो जाए, पर यहां आने के बाद मुझे पता चला, कि फिलाल वो ज़रूरी नहीं है, पहले इन दोनों को म इसका सर्फ एक ही रास्ता है, अनु को किसी तरह से उनका दिल जीतना होगा, इनके बीच की इस गहरी खाई को मुझे प्यार से खत्म करना होगा, और सबसे जरूरी बात उन्हें याद दिलाना होगा, कि अनु को उनसे प्यार है, गुड, अगले दो दिन में एक मन्हूस द आप ही ले दीजिए, लो, थैंक्स, तुम्हें कैसे पता, मानिक राज ने बताया, मानिक अमको तो खुद का बड़्डे भी याद नहीं होगा, वो क्या खाक आपका बड़्डे याद रखेगा, उल्टा वो तो हम ही से पूछ रहा था, मैंने बताया, क्या आज दुरगा म अनू, उसी ने हमें बताया, और उसने क्या कहा, और उसने हमें बताया, कि वो आपको जान से भी ज्यादा प्यार करती है, भगवान से भी पहले वो आपका नाम लेती है, तब जाकर वो खाने को हाथ लगाती है, आज उसका सबसे बड़ा त्योहार है, इसलिए इस दिन को धुन दाम से मनाना चाहती है, वो भी एक नहीं तीन दिनों तक धमाल मस्ती के साथ, और तो और मैडम, सुभा मुर्गे से भी पहले उटकर उसने आपके लिए खाना भी बनाया है, मेरी बेटी सच में इतनी बड़ी हो गई, उसने ये सब मेरे लेकिया, हाँ शैल जाजी, अन एक बार अनुसे बात कर लीजिये ना, प्लीज माडम, एक बार उससे बात तो कर लीजिये, अच्छा चलो, खाना खाते हैं, चलो, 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 अभी है दॉक्टर, आपने बोला था खाली टाइम में इलाज करेंगे, बात ये कि इमोशन का मोशन निकल रहे है, कोई स पॉल्यूशन दे देगा, हो गया आपका प्रमनेंट इलाज, तो इसी बात पर बोलो, बाबा जोलरदास की जय हो, बीमारी सच में ठीक होगी ना, चलो, आपको सवा कमोट चड़ाओंगा, बिल्कल, अरे पेंतो दो, हेलो, सारे सारी, बाबा जोलरदास, वेनो, तुम तो अरे कहा, आपसे पहले खाने की मेरी हिम्मत, जितना पूछा उतना ही बोलो, आश्वर्या, मानिक राज कहा है, उन्होंने कहा था, उन्होंने बाहर कुछ काम है, वो खेत के बोरुवेल में लीकेश प्रोब्लम ही, इसलिए ठीक रानी गया है, अगर बात करनी है, तो मैं मै अरे नीचे देखो, कुछ तो निकलाओगा, नहीं कुछ नहीं निकला, अभी क्या लकड़ी से आसमान में छेत करूँ निकाल ले के लिए, अरे दो-तिन घंटा वेट करो, बादल जरूर बरसेंगे, और अगर नहीं बरसे तो, ट्राफिक केसे क्लिर होगा, मानिक राज जी मानिक राज माम, अब ये दूसरे चार्जर से गलत मूबाइल क्यों चार्ज कर रहे है, नमस्ते माइडम, कहा हो तुम, वो खेत में बहुत दिन से पानी नहीं आया था ना, तो मैं धार खोलने के लिए आया था, वो बात में भी किया जा सकता है, फॉरण यहां आओ, मैडम टाइम पे धार नहीं खोलो तो बाड़ा जाएगी, बाण तूट जाएगा तो नजाने कितने लोग बढ़ जाएगे, उन सब पे रहम घाओ मैडम, कॉन्फरेंस पे बात कर लो न, वन टू थृ मिनिट रुगे हैं, अनू, मानिक राज जी फोन करने, उठाओ में, हलो, मानिक राज, आज इनकी वेडिंग अनिवर्सरी है, मैं चाहती थी इनके पसंद का खाना बने, मानिक राज, तुम्हें नॉन्विच खाना बनाना तो आता नहीं, फिर ये सब कैसे बनाया, मैडम, मैडम, प्लीज, मैडम, आजकल थू ट्यूब का जमान है, कोई भी कड़ा मानिक राज, बखवास बाद ये बन करो, मैंने कुछ स्पेशल चीजे बनाई है, एक बार टेस्ट कर लो, हम, टेस्ट तो अच्छा है, पर मसाला थुड़ा जादा है, पानि, निकला, निकला मैं, चमतकार हो गया, पानी, पानी कि तर, पोकेट में खाली है, क्या मुसिबत पाहर आई तो कुछ सुगया, अब ने जाने फिर कप पारिश होगी, अनू, उन्हें मिठाई दो, मिठाई दो, टीस बदल जाएगा, मानिक राज सब ठीक है, ना, निकल रहा था, लेकिन आ ठग गया, अब इस बान से कोई मरे न मरे, लेकिन मेरा मरना तह है, मानिक राज भी लोठी को जाएगा, घर में इतने सारे बाबरची है, कोई मसाला नहीं चेक कर सकता था, पापा, उनकी गलती नहीं है, मैंने ही ज्यादा मसाला डाल दिया, सॉरी, अनू, मैडम, उसने आज तक कभी अपने हाथों से खाना नहीं बनाया, आज पहली बार उसने सिर्फ आ करती है, मैडम, आपको किसी भी तरह की तकलीफ नहीं देना चाहती थी, अगर आप उससे जाकर बात कर लेंगी, तो उससे अच्छा लगेगा, प्लीज, वेनु, कल हमें मंदिर में गौमाता की पूजा करने के लिए जाना है, तैयारी कर लो, वो रहा मनवती का पेड़ और ये रहे, पंडिची, आईएम, पापा, हम यहां क्यों आएं, दरसल हमारी बेटी को शानदार पती मिले, इसके लिए तुम्हारी माने मननत मांगी है, और उस मननत को पूरा करने हम यहां आये हैं, मननत जब इनोंने मांगी है, तो हम यहां क् पूजा करो, वॉलिम थोड़ा बढ़ा होगे, तभी तुम्हें ट्रंसलेट कर पाऊंगा, अबे, ट्रांसलेटर की जरूरत औरों को है, मुझे नहीं, हम बाप बेटी के बीच में डारेक्ट कनेक्शन है, वेनू, मानिक ना से लड़ना बंद करो, यह मंदिर है, तुम लो हैं, तो शायद इससे आपकी मनत पूरी हो जाए, और अनु को भी एक अच्छा सा दूला मिल जाए, पंडित जी, इस पूजा को करने का और कोई तरीका नहीं है, तरीका तो यही है, इसे बदलना आप्शगुन, मानिक राज, जी मेडम जी बुलिए, यह भगवान से नारा मेरा हेवन वासी, पिता जी नहीं बोल पाएगा, यानि नरक वासी, यहां तक की ट्विंकल ट्विंकल मुझे पांचवी क्लास में पोचने के बाद ही याद हुआ, अगर आपकी ये प्रार्तना मैंने उल्टा पढ़ लिया ना, तो लेने के देने पढ़ जाएंगे मेडम, आप एक काम करो, आप इनके पास आकर वो मंतर हवामे बोल दो, छोटी मेडम बहुत जल्दी लिसन कर लेंगी, हाँ, मानिक राज जी, हाँ, डॉक्टर साफ, गो बैक, गो गो, जी, जी, मैम, आप समझ लीजे मैं मानिक राज हूँ, जो मेसेज देंगी सीधा अनु को पास हो जाएगा, अनु, close your eyes, come on, फिक्र मत कीजिए माडम, बोलिया न, आप जो कहेंगी वही रिपीट करूँगा, don't worry, मुझ पर भरोसा रखिए, चलिए शुरू करते हैं, पहला शब क्या है, ओम देटे मुझा, थोड़ा सा थोड़ा सा पास आजाए, थोड़ा सा थोड़ा स कहिए न, हाँ, जरा जोर से कहिए झालन頂 ट शुरू常ा और जोर से कहिए झालन ट शुरू常ा ये कर दोड़ा साथ ते, आप जो ये भरिय ते अनू, खुश हो न? बहुत अभी सही वक्त है ये लो, ये भगवान का प्रसाद है, जाकर अपनी मा को दे दो मुझे पूरा यकीन है कि भगवान के प्रसाद को वो मना नहीं कर पाएंगी तो क्या, इसके बाद सब ठीक हो जाएगा? कम से कम मानिक राज की तो ज़रूरत नहीं पड़ेगी न? प्रसाद देने से शायद वो थोड़ी सी बात कर ले दिरे-दिरे साब ठीक हो जाएगा, ओके? आरी, आरी, दे दो पेनू, तुम उससे ले आना ये ले जे प्रसाद ले लीजे, ले लीजे, ले लीजे, ले लीजे न? मानिक राज मैडम, मैडम, गिव एर, आई विल फॉरवड ले लीजे ये भगवान का प्रसाद है, इसे मना करना अच्छा नहीं होता ये हरकत कहां से सीखी, मानिक राज मुझे इस सिखाएगा कोई मैं आपको कुछ सिखानी रही हूँ, प्रसाद दे रही हूँ ले लीजे न मेरे लिए सब कुछ भूलाना इतना आसान नहीं है मैं शेल्जा रिड्डी हूँ अरे मैडम, गुस्ता मत कीजिए, भगवान का प्रसाद है ले लीजे न नहीं लिया तो अगर प्रसाद ले लेंगी तो धरम भ्रश्ट हो जाएगा क्या मैं बर्दाश्ट नहीं करूँगी कोई मुझसे जबर्दस्ती नहीं कर सकता अरे समत्करो प्रसाद अनू, अनू, बेटा इस लड़की में कुछ ज़्यादा ही गमंड है इसी वज़े से हम अलग हुए है बता देना उसे मड़म, मड़म सुनिये तो बर्खुरदार, ये शेल जा रेड़ी है एक छोटी सी बात की वज़े से उसने पांच साल तक अनू से बात नहीं की तुम्हारा प्यार मा बेटी के इगो के बीच में दपकर घुट जाएगा लो प्रशाद खाओ थोड़ी दिर रुखना पड़ेगा एक मिनदे माम माम आप यहां से क्यों आ रही हैं आप तो उस तरफ बैठी है ना वहीं जाएए यहां बैठ जाओ और आराम से हां आले लो अजो अरे मैम मेरी बात तो सुने अनु अनु तुम तो संझाओ अम आप देखे न यह समझ जाएगी अरे अनु यह क्या तमाजा है तुम्हें कुछ अकल है कि नहीं नहीं तो बहुत बुरा होगा कुछ बोलते क्यों नहीं समझते क्या अपने आपको मुझे जाते नहीं हो तुम समझे तेरी जगा मैं होता ना तो शल्जा से बतला जरूर लेता मैं भी यही चाहता हूं बस मौक्वे का इंतजार है ए जगा देख शल्जा का दामाद है मानी क्राच्च देखा कर से अनु नाम को बुछो यह कलर बहुत अच्छा है देख लो यह अच्छा है अनु आ यह यह वाला यह आयो हूँ है आयो हूँ है हलो भहिया कैसे हो मैं तो बिल्कुल ठीक हूं तुम कैसी हो मैं ठीक हूं तुम दूंभा क्या कर रहे हो कुछ कास नहीं किसी तरह अपनी शादी बचा रहा हूं यहां बेहन घर पे कुमारी बैठी है और तुम्हें अपनी शादी की फिक्र है अरे मेरी प्यारी बेहन यहां मेरी शादी हो गया नहीं वहीं समझ में आ रहा तूम पहले या मैं पहले करके क्या फाइदा पहले जाकर लड़का दो ढूंडो इसमें अगर पापा से मिल लो अगर वो थोड़ा डांटेंगे तो डांट खा लेना नो बिग दील फिर एक हफ्ते बाद जाकर दुबारा मिल लेना वो दुबारा डांटेंगे डांट खा लेना आखिर में वो डांट के ठक जाएंगे तब उनके पैरों में गिर जाना उनका इगो तो शांत हो जाएगा, उन्हें तुम पर तरस आएगा, अगल तक्तुर जी नहीं माने तो, अब इसके बाद क्या होगा, उसके जिम्मेदारी मेरी तो नहीं है न, बाकी दिमेदाली मैं थमाल लूँगा, बाद तुम दादी कलवा दो, ओके, ओके, बाई, टेक केर, मेरी बेह आपने देख लिया तो गडबड हो जाएगी, सो वाट, आपने डॉक्टर को बुलाय था न, वो आ गए, आप लोग सब खाना खाये, मैं बस अभी आती हूँ, हाँ, ठीक है, हाई, आपने मुझे बुलाया मैं, वो लड़का कैसा लग रहा है तुम्हें, अच्छा ही लग रहा माम, एनी प्रॉब्लम, प्रॉब्लम उस लड़के में नहीं, हमारी बेटी अनू में है, वो एक डॉक्टर है, अपने परिवार के साथ अनू के लिए रिष्टा लेकर आया है, मुझे ये रिष्टा पसंद है और मैं नहीं चाहती कि रिष्टा हाथ से निकल जाए, अनू को मैं इसके बारे में पहले ही बता चुकी हूँ, लेकिर उसने मना कर दिया, अब अगर मैंने उससे पूछा और उसने मना किया, तुम मुझे नहीं पता मैं उसका क्या करूँगी, हलो, हलो, आज डेट क्या है? 18th, यही पूछने के लिए कॉल किया है मैंने याद दिलानी के लिए कॉल किया शादी के लिए जो डेट मैंने डिसाइड किये उसमें सिर्फ एक हफता बचा है ए उस सरफ जा अगर तुम शेल जा रेड़ी को नहीं मना पा रहे हो तो वापिस आ जाओ मैं किसी और से तुम्हारी शादी करवा दूँगा आजाओ घर हाँ, हाँ, ओके पापा, मैं कोशिश कर रहा हूँ जिस गिमी सम टाइम कुछ से टाइम मत मांगो, तास्वाट वी डॉन्ट हाव शादी में सिर्फ तुम्हारी भलाई नहीं बलकि हम सब की भलाई है मेरे बताये हुए दिन पर ही शादी होनी चाहिए तो तुम अपनी दोस्त की सगाई पर नहीं आ पाउगे? मेरी दोस्त? कौन माम? तुम्हारी दोस्त अन्नू की इसी पच्चीस को तो हमने उसकी सगाई तै की है लेकिन अब तक उसने हाँ तो नहीं कहा है न तुम मनाओ उसे पैरेंट्स से जदा अच्छे और करीब बच्चों के दोस्त होते हैं इसलिए अनू तुम्हारी बात मान लेगी और अगर तुम्हारी बात नहीं मानी तो उसे मनाने के तरीके है मेरे पास बता देना उसे कॉंडा है एक से भले ही बच सकता है लेकिन दूसरे से बचना ना मुम्किन है कभी-कभी तो मुझे आपको देखकर बहुत तरस आता है बॉस पर धीरज राखो आपके शादी की पुंगी बजा करी रहेंगे 25 तक अगर अनू की घमन डिमा नहीं मानी ना तो अनू को किटनाप करके मंदिर में शादी कराएंगे और बारात में भूके नंगो को बुलाएंगे और फ्री में हमें बहुत सरे गवाभी मिल जाएंगे सुभा से मेरा दिमाग खराब हो रहा है चारी तुम्हारे सवालों के जवाब देने के लिए पहले मुझे अनू से जाकर मिलना होगा तो उसे कॉल करके बुला लो ना बॉस कबसे ट्राइ तो कर रहा हूँ उसका फोन स्विच्ट आ रहा है पता नहीं ऐसे लोग फोन रखते ही क्यो है एक काम करते हैं बॉस हम उसके घर की बिजली काट देते हैं फिर आप उसके रूम में जाकर आराम थी बात कर लो है पी अटो बाभी चे है जारी उस कमरे में कौन है वहां सास वास कोई नहीं है रास्ता साफ है ये मेरा लगता है कमरा एक्सचेंज हो गया है ये वहां क्यों जा रही है खबर न थी तुने क्या किया मैंने तो बस ऐसे किया था दरा किया ना उससे जाओ जाकर लिकरा हूँ जाओ और नहीं तो क्या पाइंट इस मत करो जाओ किसर मेरे रूम में बहुत गर्मी है तो मैं सो नहीं पारे गांडा था ही गयो आतो एनाकॉंडा सुईचे माफ करनो एनाकॉंडा जाले बचान बली तो बड़ते दुश्मन की नली ए डॉक्टर सुनामे को ज्यादा ही बढ़ गई है मजबूरों के फोन करना पड़ा इस गरे पे तरस खाओ ना तुमने बाबा जोलरदास के पैंसे जो मंत्र लिखा था ना उसे भी मैंने पढ़ लिया यह क्या जमेला सुलीशन दूर करने के बज़ा यह चोई के आवाज निकाल रहा है यह डॉक्तर पहले इलेक्ट्रिशन थे क्या फोन काट रहे पहले तो मैडम बीच में आगी पर आप तो मैं अकेला हूँ ना अदे कुछ करना है अड़े तु भाबा जोलर दा इसका चेला है तेरे लिये मामूली बात है बस एक बार ठीक करते उसके बाद देख मैं तुझे कैसे ठीक करता हूँ अरे इस तूफान में तु यह एक सा रहा है भाबा जोलर दा इसके पेन को हिलारा यहूं चहे, इस ने तो फिर फोन बंद कर दिया, बस बहुत हुआ, अब होगा, पेशेंट और डॉक्टर का संगम चुम्या क्यों है? चुम्या क्यों है हो आनकोंता चांग जाएगा तमने बहुत बुला वैच्छे जाओ मैं परिशान हो रही हूं नीन खराब हो रही है मिली किसी को नीन नहीं आ रही तो अप्री कमरें पर जाके सोई ना सोते हैं ना सोने देते हैं आधी रात को यहां क्यों बला है मुझे अगर मम्मी जा गई तो नीन नहीं आ रही है क्या दिमाग में इतना टेंचन हो तो नीन कहां से आने वाली है चलो आज यह तो डॉक्टर की डिगरिग आया वोगी या मेरा लिकेज ठीक होगा इतनी गर्मी में भी चदर ओड़के सोई है इस चादर मेरी है मेरी चादर मेरी मर्जी के बगैर कोई नहीं होड़ सकता यह तो हद्द हो गई मेरी बिल्ली मुझी को ब्याव अरे यह ऐसे क्यों कर रहे है यह यह इस ही क्या हो गया कहीं इस पर काला साया तुरी चड़ गया रहे परे जुआ बे मैं तुझ धूड़ने के लिए पूरा घर चानमाना और तु यह ए मेरे दर्द की कोई दबा नहीं अब तो तु डॉक्टर कम ब्लंबर जाबा दिखता है मानिकराज चुप रहने मरवाएगा क्या चुप रहो अंदर जॉला मुखी फट रहा है एक महीने से ठीक से नहीं खा पाया हूं अरे जब पूराना माल निकले का तभी तो नहीं माल के एंट्री होगी ठीक कर दे पापी पेट का सवाल है अरे मानिकराज शांतो जाओ और मुझे सबसे पहले तुम्हें एक बात बताओ तुमने अपनी पूरी जी जान लगा दे थी उसके लिए पर अच्छी तरह विराजमान होके मैंने उस मंत्र को हजार बर पड़ा उसके बाद गबडगबड करके अपना पेट हिलाया वही भी माटेरियल बाहर नहीं निकला अगर तुने बीमारी ठीक नहीं की तो देख मैं तेरा क्या हल बच्चा दिखता हो सुसुकरे शांतो अब मंत्र पड़के आस्मान में में मानिक राज जी माडम आधी रात को तुम यह क्या कर रहे हो कुछ नहीं वह आस्मान में च्षेद करने के कोशिश कर रहा हूं अन्नू अभी-अभी यहां से गई है उसे ढूणने में मदद करो अजीबसी हरकते कर रही थी तुमने कोई आवास ले यह बुगाफ्ट जाने मैडम, यह क्या मजाक है, तुम यहां क्या कर रहे हो, वो मैं अपना चमकपरी पैन लेने आया था, बाबा जोलर दस ने वो चमकपरी पैन मुझे गिफ्ट में दिया था, ओ, मेरी पैन आपके पास है, थैंक यू सर, यह लाफ किया हुआ अचारी यहां ऐसे अकेले क्यों खड़ी हो सुकिदू खड़ी चे आप मेरा जंडर भूल गई क्या हुआ मैडम आप स्टेचु बनके क्यों खड़ी है मुझे उपर गर्मी लग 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 ले इसलिए खुली आवा में आगए अच्छा तो हवा खाकर पेट भर रही है तुम्हें जाए ने सोई जाओ मैडम या मुसीबत है धड़े-खड़े तबाशा क्या देख रहे हो ज तुम्हारी माँ तुम्हें ऐसे ही मंदिर में मननत पूरी कराने नहीं ले आई है वो चाहती है कि तुम्हें इस वामाहू जोनर की बेटे से शादी कर लो बचने का कोई तो रास्ता होगा अनू अगर तुम अपनी माँ से माफी नहीं मांगोगी तो बात और बिगड़ती ह चली जाएगी कल सुभा सबसे पहले तुम उनसे सौरी कहके उनसे माफी मांग लेना अगर उन्हें लगेगा कि तुम्हें अपनी गल्ती का एहसास हो गया है तो वो तुमसे बात कर लेंगी फिर उन्हें हमारे बारे में बता कर मैं किसी भी तरह से कन्वेंस कर लूँगा त अरे, छोड़ी दो ना बॉस, उसने आपकी शादी के लिए आपके पापा के पैर पढ़ने से मना कर दिया था, तो अपनी मा से माफी कहां से मांगेगी, सपना देखना छोड़ दो बॉस, और जमीन पर आ जाओ, सुभा सुभा जब भगवान का मंदिर खुलेगा ना, तो दि कुछ नहीं मैडम, बस ऐसे ही बात कर रहे थे, अनू बचपन के बारे में कुछ बता रही थी, वही कह रहा था वो, ओ, और क्या कहा था, बॉस अभी नहीं बात, बे, कुछ नहीं होगा, बताने जरा, उसके पैदा होने से पहले आपने लड़की की मननत मांगी थी न, ओ, उसे अब तक ही बात याद है, कैसे याद नहीं होगी मैम, वो आज इस मंदिर में यही मननत मांगने आई है, कि आप दोनों में जो जगडा है, वो यहीं खत्म हो जाए और आप दोनों फिर से एक दूसरे से पहले जैसी बाते करने लगे, वो मुझसे माफी मांग सकती थी, मैं माफी देने से मना थोड़ी कर देती, आखिर मैं उसकी मां ही तो हूँ, वो आपकी सारी बाते मानने को तयार है, लेकिन वो चाहती है कि आप भी उसकी सारी बाते समझने की कोशिश करें, येस मैम, वो उस लड़के से भी शादी करने के लिए तयार है, जिसे आपने उन मेसेज भेज सकती है कि अनु आई वान्ट टॉक टी यू बस शायद वो मेसेज पढ़कर खुदी आपसे बात करने आजाए इससे आपका इगो भी हर्ट नहीं होगा मैम अनु आपके सामने ही है शाल जाजी उसकी शादी की खातर एक मेसेज आपको उसे करना ही चाहिए मेरी बात मानिए सागरी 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 जानते हो चैतानिया माने मुझसे बाग की उन्होंने मुझे अभी-अभी मेसेज किया वो मुझसे बाग करना चाहती है आपका टाइम आएगा थैंक यू सो माच टाइमिंग गलत हो गया अनू अनू यह मैं हूँ चैतानिया तुम्हारी मम्मी तो वहां खड़ी है शायद इनको तो अपने बेस्ट फ्रेंड में भी अपनी मा का रूप दिखने लगा इसे कहता है मा के लिए बेटी का सच्चा प्यार अनू टाइम वेस्ट मत करो जाकर उनसे बात कर लो वा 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 इसने यहां भी नाटक शुरू कर दिया इस हैपी सिचुईशन में विलन क अब खड़े-खड़े मूँ देखेंगे या कुछ बखेंगे भी हूँ आर तू इसकी बहन के साथ मेरे बेटे की पिछले मैंने सगाई होने वाली थी और मैं इसका अंकल बनने वाला था पर बने तो नहीं न अब आप क्या चाहते हैं ज्यादा कुछ नहीं बस शैलजा जी का फैसला लिया है और इसके पापा ने सब कुछ अनौन्स भी कर दिया है है तू जानता है मुझसे जूट बोलने का अंजाम क्या है मैं जानता था आप मेरी बातों का यकीन नहीं करेंगे इसलिए सबू साथ में लाया हूँ यह देखिए गौर फरमाईए अच्छी तरह से बड़ी अजीब बात है यहां जितने भी लोग खड़े हैं सब सचाई जानते हैं बस आप ही नहीं जानती तुम लोग चुप क्यों हों बोलो ना भाई हाँ अमा मुझे इस बारे में पता था लेकिन अनू ने खुदकुशी की धंकी दी थी इसलिए मैंने आपको माम प्लीज मेरी बात सुनिये लेट मी एक्स्प्लीन माम प्लीज माम प्लीज मेरी बात तो सुनिये माम माम सुनिये माम ये तू जानता है मुझसे जूट बोलने का अंजाम क्या है मेरी बेटी बराबर की जिम्मेदा है इसलिए छोड़ रही हूँ वरना मैं यही तुझे जिन्दा गार देती मैं बरदाश्ट नहीं करूँगे तुझे आदे गंटे का वक्त देती हूँ अगर आज के बाद तू यहां कहीं भी दिखा तो सच में तुझे गार दूँगी छे तुम बाब के नाम पे कलग हो अब चलते हैं शेलजा जी मेरी बात सुनो मुझे कुछ नहीं सुनना अगर इसे अपनी मा की ही इज़त नहीं है ना ही परिवार की मान सम्मान की इज़त है इसे नफरत है मुझसे ये मुझसे दूर रहना चाहती है तो इसे डाट कर कोई फाइदा नहीं मुझे लगा मेरी बेटी में बहुत गमंड है पर वो तो जूट बोलना भी सी गई इसने बिना पूछे अपनी सगाई कर ली क्योंकि इसकी नजर में अपनी मा की कोई कीमत ही नहीं पास साल पहली भी इसने मुझे बेज़त किया इसीलिए मैंने इससे बात करनी बंद कर दी थी इसकी शादी के लिए मैंने एक से एक लाइट लड़के ढूणे डॉक्टर ढूणडा वकील ढूणडा इसने सब को रिजेक कर दिया और इस लड़की के लिए तूने मुझे धोका दिया हाँ शैलजा रेड़ी का नाम सुनते ही दुश्मनों की रूख आप जाती है लेकिन आज मेरी अपनी ही बेटी ने मेरा अस्तित में बिठा दिया शैलजा जी मैंने कभी आपके खिलाफ कुछ नहीं कहा मेरी बात मानिये ये आपकी बेटी है आपको कभी धोखा नहीं देगी क्योंकि ये आप से प्यार करती है ठीक वैसे ही जैसे आप इससे प्यार करती है अगर ये मुझसे प्यार करती है तो इससे कहो कि मेरी हर कही हुई बात को मान ले बिना किसी घमन्ड और जिद के इसने कहा कि मुझे आठ पढ़ना है और हमने इसे पढ़ने दिया अब इससे कहो कि चुपचाप मेरा कहना माने जिससे मैंने चुना है उससे शादी करे पर उसकी मर्जी के बिना ये नहीं कहनो, जबाद लड़ाते हो कैसी हो शेल्जा, मुझे देख कर कुछ है विचले कई हफ्तों से मुझे इसी पल का पेसपरी से इंतजार था और आखिर वो पल आई गया आज पुराना हिसाब चुकता कर लेते हैं एक राज की बात बताऊं मैंने अपनी बीवी और अपनी मा को अपने यादों से काट के नदी में फेग दिया तंग आ चुका था मैं उनके जगड़े से और आज तेरे भी टुकड़े करके मैं तुझे भी उनी के पास पहुचाऊंगा एए शेलेजा रेड़ी वो शेर नहीं है जिसे तेरे जैसा कायर कभी नहीं मार सकता आँ मार मुझे देखती हूं कितना दम है आजा झार कभी य कितनांने की अरिगर पिछ नहीं है अर्फ भेडिस करे लंसान कर दो शोर कर दो राखिने में प्रफ़ास में अप्राइब अंगे nuclear घाख अंगे तक में प्राइब व्डिए बंगे fNew जर दो कि आरी डाव नियों एप प्रिघ्द कर दो मेरे रास्ते से हट जा वैसे भी इसके मर जाने से तो तेरा भी फाइदा होगा ये मैं अपने फाइदे के लिए नहीं आया था मैंने अनु से वादा किया था कि उसके परिवार पर कोई भी मुस्थी बताए मैं उसके साथ खड़ा रहूंगा और मैं वादा नहीं तोड़ता है जैसे धरी मरसी अब तेरा भी खेल खताम घ्र भापके मजाल सुर्प फाइदे की प्रफ़ लाइदे की प्रुट जरी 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 जर झाँ эк ș Owen याँ से छो ममी अऐस्थि कि अपाइ ऑल्ठाइ तेए है अब खुर सकत... तूर उल... पुर उल जल खल पर पर उल अनू, मामी को पानी देए नहीं चाहिए मुझे जिससे पीना होगा, पीलेगा शेछलजा जी, यह चोड कैसे लगी? मानिकराज कहा है पापा मानिकराज कहा है मानि Alberाज कहा है क्यों क्या होगा फिर सेना टक शुरू करना है क्या अनूका मा बेटी का रिष्ता है मुझे नहीं लगता दुनिया में आप जैसे और नमूने होंगे आप दोनों ही कहती हैं कि एक दूसरे से प्यार करती है तो जब प्यार दिखाने की बात आती है प्यार खिड़की से बाहर जाता और घमन टेक ओवर कर लेता है तुम अपनी मा के लिए अपने हाथों से खाना बना सकती हो लेकिन उन्हें खाना परोस नहीं सकती आप अपनी अलमारी में इसके लिए डाइमन नेकलिस रख सकती है लेकिन एक बार प्यार से इसे पहनाएंगी नहीं प्यार तब दक नहीं दिखता जब तक उसे जताया नहीं जाता है अपनों को प्यार दिखाने में घमन किस बात का जब दो लोगों में प्यार होता है तो उनके बीच कोई नहीं आ सकता लेकिन उनमें दूरी आय तो उनहीं का दोश होता है आपने एक बार बात करके उसे प्यार से समझाया होता कि परिवार के सामने घमन कोई माईने नहीं रखता माँ से बढ़कर कोई टीचर होती है क्या गरीब लोगों की मदद करने के लिए आपने मन ही मन एक हॉस्पिटल खोलने का फैसला कर लिया था लेकिन इगों के चलते बेटी को जबर्दस्ती डॉक्टर क्यों बनवाना था और मान लिया आपकी बेटी डॉक्टर भी बन जाती और एक हॉस्पिटल भी खोल लेती ये पक्का अपने पेशन्स को मार देती आपको लगता है कि इसमें डॉक्टर बनने के गुन है उसे जनम दिया, उस मा तक से बात करने को तयार नहीं जो लड़की अपनी मा की इज़त नहीं कर सकती वो अपनी पती की इज़त क्या करेगी और जो पत्नी पती की इज़त ही ना करे वो दामाद की इज़त क्या करेगी पहले ही लाइफ में 20 सालों से अपने घमंडी बाप को जेल रहा हूँ मेरे लिए उतना ही काफी है उनके घमंड की वज़े से मेरी बहन की शादी रुख गए लेकिन उस इंसान को उससे कोई फर्क नहीं पड़ा मैं और घमंड नहीं जेल सकता और हाँ, एक बात और अगर मेरी वज़े से आप अपनी बेटी से नाराज है तो ऐसा मत कीजिए मैं आपको फिर कभी नहीं दिखूँगा जो शेल अचार एड़ी किसी औरत की तकलीफ नहीं देख पाती उसे अपनी ही बेटी की तकलीफे नजर नहीं आ रही है दुनिया भर के मसले सुलजाने से पहले आपको अपनी घर की मुसीबतों पर ध्यान देना चाहिए प्लीज प्लीज अलो यहां तहलका मचाकर वहां चैन के दिन गुजार रहे हो वट नॉंसेंस कान बोल रहे है फोन पर मेरा नाम देख कर भी नाम पूछ रहे हो तुम्हारा बेटा बिलकु सही कह रहा था तुम सच में बहुत गमंडी हो मेरी बात ध्यान से सुनो तुम्हारी बेटी मेरे पास है ए शांतिकार शांतिकार चिलाओ मत वो मेरे पास है तुमने मुझसे बिना पूछे मेरी बेटी की सगाई करवाई थी ना अब आज मेरी बारी है तेरी बेटी की शादी उसके प्रेमी से करवाने जा रही हूँ हिम्मत है, तो आके रोक ले। सुना है, तेरा गमंड बहुत बड़ा है। जरा मैं भी तो देखू तेरा इगमंड ये शादी रोक भी पाता है या नहीं। ये क्या है शाल्या जी। मैंने आपको ये सारी जानकारी इसलिए नहीं दीती ताकि आप मेरे बेटे की शादी उसकी बेटी से करवाने। देखिए मैं सिर्फ इतना चाहता था कि आप इस लड़के के बाप को सजा दें। जिसने मेरे बेटे का अपमान किया है। चलो आज़ा। किदर जा रहा है। पहले पर्मिशन ले। क्या हुआ शाल्या जी बुझे धमकी दे रहे। आपको मालूम भी है मैं कौन हूँ। ममी। दोर्ते लग गई क्या। जापड उसने मारा सौरी तुम कह रहे हो। शंकर मुझे लगता है डाल में कुछ काला है। ठपड का प्रेडियूसर यही तो नहीं। अम्मा दलतल उत तगाई में तैतन्या का कोई आत नहीं है। यह उतके पापा का काम है। मेले पापा ने उतके पापा को बलकाया। और उन्होंने कुट्टे में तगाई कलवा दी, मैं भी तैतन्या की बेहन दे थादी कलने के बाद आप दे उन दोनों की थादी की बात करने आनहीं वाला था, लेकिन मुझे बहुत देल हो गई, अब आप ही तब तमाल सकती हैं अरे कब तक घूरता रहेगा इसे, चल नहीं तो और जूते पड़ेंगे अलो मेरी बहन की शादी शैलजा रेड़ी के हाथ हों और इसलिए, अनू मेरी जिंदगी में आई होगी अपनी जबान पर लगाब लगाबना बैतरी खाय खिश रूँगा खीच लीजिएगा, पर ऐसा करने से ये शादी नहीं रुकने वाली है आज आपके बदले मैं इसका बाब बनकर इस शादी की सारी रस्में पूरी करूँगा, यहां तक की शान्ती का कन्यादान भी मैं ही करवाऊँगा जैचाने तुम हमेशा मुझे क्यूं सताते रहते हुआ हाई माँ यह देखिए जी आपका दामाद नमत्यता तुर्की कहा है आप लोग कब आएंगे राफोन दो मुझे, मात करोऊँगा फैक्तिया इसकी नहीं है गलती इसकी नहीं है इस नाला एकी सारी फसाद की जड़ी यही है तुम जानती भी हो तुम किसे धंका रहे हो यह शेलजा रेड़ी का दामाद है अगर ना पता हो तो पता कर लो मुझे फर्क नहीं पड़ता यहां सिर्फ मेरी हुकूमत चलती है यहां पर जो भी मेरी मर्जी के बगैर जबान चलाता है तो उसकी जबान काट ली जाती है जानते हो तुमने अनू के साथ चुकिया उसे सुनकर मेरा खून खौल उठा था इसके लिए मैं तुमसे बदला लेना चाहती थी पर ऐसा करने से तुम्हारे बेटे ने मुझे मना कर दिया वो नहीं चाहता था कि तुम्हारी इज़त की धचिया उड़ जाए शिवा चैतन्या के पिता के आने से पहले इनकी शादी करवा दो मुझे मन्जूर नहीं है हाँ मैं चाहता हूँ कि इनकी शादी हो लेकिन अपने मॉम डैड के बगएर अगर इसकी शादी करवा दूँगा तो मुझसे बुरा बेटा कोई नहीं होगा लेकिन तुम तो अपने डैड से नाराज होना नाराज होने की वज़े ये नहीं है मैं तो चाहता था कि उन्हें किसी तरह गुस्सा दिलाओं और इस शादी तक उन्हें लेकर आजाओ उनके बिना शादी करवाके मैं अपने मॉम डैड के दिल को ठेस नहीं पहुंचाना चाहता अगर भाग करी शादी करनी होती तो फिर मैं और मेरी बहन शान्ती अपनी अपनी शादी कपकी करा चुके होते हैं फिर मुझे आपको मेरी शादी के लिए और डैड को बहन की शादी के लिए मनाने में टाइम बेस नहीं करना पड़ता अपने बच्चों की शादी कराना, माबाप के लिए कितनी बड़ी बात होती है और ये खुशी का मौका उनकी जिन्दगी में एक ही बार आता है और उन्हें अपनी शादी में शामिल करना, हमारी जिम्मेदारी होती है यह हम सिर्फ अपनी खुशी के लिए नहीं करते हैं इसमें शामिल होना उनका हाग है उन्हें उस दिन उनके हाग की खुशी और इज़त मिलनी ही चाहिए अब आप ही बताईए ऐसा बेटा पाकर किसी बाप को उस पर नाज नहीं होगा क्या? इसलिए चैतन के कहने पर मैंने शान्ती की शादी नहीं करवाई यह चाहता है कि आप उन्हें आशिरवाद दे यह सिर्फ इतना चाहते है इन्हें इनके प्यार से पहले आपका आशिरवाद मिले यह आपकी मान सम्मान के लिए अपना प्यार कुरुबान करने चले थे अब भी देर नहीं हुई है डाड अगर आप अपनी इजासत नहीं देंगे तो ये शादी नहीं होगी हाँ पापा अगर आप नहीं चाहते तो हम शादी नहीं करेंगे क्या बात है डाड आपने कैसे सोच लिया कि मैं आपको कभी नीचा दिखाऊंगा मैं सिर्फ आपकी खुशी चाहता जब आप खुशी-खुशी इस चादी को मन्जूर कर लेंगे सिर्फ तभी हम अपने आपको खुश किसमत समझेंगे आपकी बेटी के साथ ऐसा करके मैंने बहुत बड़ी आप माफी मांगकर हमें शर्मिंदा मत कीजिए अपनों से माफी कैसे समझी जी आज इस खुशी के मौके पर मेरी बेटी का रिष्टा इसके साथ करके उसे अपने परिवार का हिस्सा बनाएंगे न बिल्कुल नहीं बलकि आप मेरे बेटे को अपने परिवार का हिस्सा बनाएए प्लीज जो यो तो में लोगे मगरमच और अनाकॉंड़ा का मिलन हो ही गया अगर प्यार चाहे तो किसी को भी मिला सकता है अलो सिर्फ आप दुनों की मंजूरी होने से कुछ नहीं होगा वो बहुत गम अंडी है बिलकुल नहीं बदलने वाली मुझे शादी नहीं गरनी है अवे चुक कर जब हम बदल गए तो वो भी बदलेगी अरे बहुरानी है यार हो जाओ शुब मूर्थ बीता जा रहा है ए रुको एक मिनिट ये मुझे पहनाने दो मैंने वादा किया था ना नहीं नहीं इसे देखो जरा क्या हुआ मेरी बेटी मेरी जान का टुकड़ा वो जारी है मैं उसके विदा नहीं रह सकती रोते नहीं सब तुमारा लिजार कर रहे हैं आओ अरे ठीक से डालो ना पानी लगता है कई दिनों से नहाए नहीं हो अरे फिर रोप दिया अरे गसो गसो तो ही मलाई मलसे मलाई अरे डालते जाओ डालो डालो अभी पानी में भी कंजूसी करोगे तीक दितापते लो आरे शंकर रो है अरे शंकर रहो आई है वा है क्या हुआ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो